गाइस, Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम मार्च सेकंड वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs एक साथ कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे, स्टेट, पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। और इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत हम आपको कैटेगरी वाइज क्विज भी प्रोवाइड कराते हैं। आप देख सकते हैं अलग अलग कैटेगरीज के क्विज अवेलेबल हैं, schemes, MOU, summit, economy, sports, book and author, defence, appointment, obituaries और भी कई सारे कैटेगरीज में आपको यहाँ पर क्विज मिल जाते हैं। एक बार आप Current Affairs पढ़ेंगे, उसके बाद इन क्विज को अगर आप अटेम्प्ट करेंगे तो आपका Current Affairs काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। What is the theme for International Women's Day celebrated on 8 March 2024? 8 March 2024 को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, invest in women accelerate progress. आपको जानना चाहिए कि 8 मार्च को इंटरनेशनल वीमेंस डे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल, और इस बार 2024 में इंटरनेशनल वीमेंस डे का थीम रहेगा invest in women accelerate progress. Which country recently test fired Yars intercontinental ballistic nuclear missile? हाल ही में किस देश ने यार्स अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक परमाणु मिसाइल का परीक्षण किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, रशिया। आपको जानना चाहिए रशिया के डिफेंस मिनिस्ट्री ने अनाउंस किया है कि इन्होंने successfully Yars intercontinental ballistic nuclear missile का परीक्षण किया है। यार्स या फिर आर एस टू फोर या एस एस टू नाइन भी इसको बोलते हैं, ये एक Russian made intercontinental ballistic missile है और इसकी रेंज है 10,500 kilometre. Which country recently became the first to make abortion a constitutional right? हाल ही में कौन सा देश गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला पहला देश बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है, फ्रांस। आपको जानना चाहिए पैलेस ऑफ वर्सलीज में फ्रांस की पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन हुआ और इस सेशन के दौरान इन्होंने फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बना दिया है महिलाओं का जो अबॉर्शन का अधिकार है इसे। इस तरह से पहली कंट्री बन गया है जिसने जो अपना जो फीटस है या फिर अबॉर्शन को अबॉर्शन का जो अधिकार है उसको एक बेसिक लीगल राइट बना दिया है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट इसको बना दिया है।
फ्रांस की बात करते हैं, प्रेसिडेंट एमानुएल मैक्रॉन है, प्राइम मिनिस्टर गैब्रियल एटल है, कैपिटल पेरिस है, करेंसी यूरो है। साथ ही आपको जानना चाहिए घाना की बात अगर हम करें, घाना की पार्लियामेंट ने हाल ही में काफ़ी रिस्ट्रिक्शन लगा दी है L G B T Q rights पर और उनको बहुत ही सेवरली पनिश किया जाएगा जो भी L G B T Q sexual acts में या फिर राइट्स ऑफ गे, लेस्बियन और अदर नॉन कन्वेंशनल सेक्सुअल और जेंडर आइडेंटिटीज़ को जो है प्रमोट करेंगे या फिर इनका पक्ष लेंगे। Which company has introduced world javelin champion Neeraj Chopra as the brand ambassador for their premium petrol Speed? किस कंपनी ने विश्व जैवलिन चैंपियन नीरज चोपड़ा को अपने प्रीमियम पेट्रोल स्पीड के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन। आपको जानना चाहिए कि भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन ने अपने प्रीमियम पेट्रोल स्पीड के लिए Olympic and world javelin champion Neeraj Chopra को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। कुछ और ब्रांड एम्बेसडर्स की अगर हम अगर हम बात करते हैं तो नयनतारा, इन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है स्लाइस का। London based consumer tech brand Nothing और डालमिया सीमेंट, इन दोनों ने ही रणवीर सिंह को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। वहीं आपको जाना चाहिए पेमेंट्स ऐप फ़ोनपे, इसने जो सेलिब्रिटी वॉइस फीचर लॉन्च किया है अपने स्मार्ट स्पीकर्स में, इसके लिए इसने ममूटी, कीचा सुदीप और महेश बाबू को केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्यों के लिए जो है अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, मतलब इनकी वॉइस को यूज़ किया जाएगा। PM Narendra Modi witnessed commencement of core loading at India's first indigenous fast breeder reactor at which place? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर भारत के पहले स्वदेशी फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में कोर लोडिंग की शुरुआत का अवलोकन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है कलपक्कम। आपको जानना चाहिए भारत का जो थ्री स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम है, ठीक है, तो उसकी जो सेकंड स्टेज है इसमें हमारी एंट्री हो चुकी है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाल ही में इंडिया का जो first indigenous fast breeder reactor है कलपक्कम तमिलनाडु में, तो इसकी कोर लोडिंग का अवलोकन किया है। ठीक है, जैसे ये कमीशन हो जाएगा रिएक्टर, उसके साथ ही भारत रशिया के बाद दूसरा देश होगा जहाँ पर commercially fast breeder reactor operate कर रहा है। आपको जानना चाहिए जो ये फास्ट ब्रीडर रिएक्टर है initially uranium plutonium mixed oxide ईंधन को यूज़ करेगा। जो यूरेनियम 238 एक ब्लैंकेट की तरह फ्यूल कोर के सराउंड में है, ठीक है, ये परमाणु रूपांतरण में जो है बदलेगा, ठीक है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा फ्यूल प्रोड्यूस हो सके और यहीं से इसका नाम पड़ेगा ब्रीडर। आपको जानना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने साल 2003 में भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना की थी ताकि इंडिया का जो most advance nuclear reactor prototype fast breeder reactor है इसको ऑपरेट किया जा सके, कंस्ट्रक्ट किया जा सके।
How many new moons have been discovered orbiting Uranus and Neptune? Uranus और नेपच्यून की परिक्रमा करते हुए कितने नए उपग्रह खोजे गए? सही आंसर ऑप्शन बी है थ्री। देखिए, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन में जो एस्ट्रोनॉमर्स हैं इन्होंने हाल ही में तीन प्रीवियसली अननोन मून्स को डिस्कवर किया है और दो तो नेपच्यून को सर्कल कर रहे हैं और एक यूरेनस को। तो इसी तरह से अब यूरेनस के जो मून हो गए हैं वो ट्वेंटी एट और नेपच्यून के sixteen. What is Chakshu, the newly rolled out digital platform by the Department of Telecommunication in India designed for? Bharat में दूरसंचार विभाग द्वारा नया लॉन्च किया गया डिजिटल प्लेटफॉर्म चक्षु किस उद्देश्य के लिए डिज़ाइन किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है reporting fraud calls and messages. आपको जाना चाहिए Ministry of Communications, Railway and Electronics and Information Technology Ashwini Vaishnaw, ठीक है, इन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस का जो डिजिटल इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म है डीआईपी, इसको लॉन्च किया है और जो भी मिसयूज़ होता है साइबर क्राइम में, ठीक है, तो उससे संबंधित है ये। फाइनेंशियल फ्रॉड जो होते हैं उनको रोकने के लिए बनाया गया है ये डिजिटल इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म। और दूसरा इन्होंने लॉन्च किया है चक्षु फैसिलिटी संचार साथी पोर्टल पर। अगर हम वन बाई वन बात करें तो डिजिटल इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म की अगर हम बात करें तो इसमें जो भी एजेंसीज़ हैं जैसे telecom service providers, law enforcement agencies, banks and financial institutions, social media platforms, ठीक है, और आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट इशूइंग अथॉरिटीज़, तो इन सब के बीच में कोऑर्डिनेशन किया जाएगा ताकि जो इंटेलिजेंस है वो शेयर की जा सके, रियल टाइम इंटेलिजेंस शेयर की जा सके, साइबर क्राइम को रोका जा सके। दूसरा है चक्षु। तो चक्षु में जो भी कंज्यूमर फ्रॉड कम्युनिकेशन रिसीव करता है अपने कॉल पर, एसएमएस पर या फिर व्हाट्सएप पर, लाइक केवाईसी एक्सपायरी या फिर बैंक अकाउंट से संबंधित Paytm wallet, SIM, gas connection, electricity connection, sextortion, इन सब से संबंधित, तो उसकी कंप्लेन यहाँ पर की जा सकती है। Which IIT hosted the All India Research Scholars Summit 2024? किस आईआईटी ने अखिल भारतीय अनुसंधान स्कॉलर शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी की? सही आंसर ऑप्शन बी है IIT Madras. Indian Institute of Technology IIT Madras ने All India Research Scholar Summit 2024 को ऑर्गेनाइज किया है। इसे कंडक्ट किया गया आईआईटी मद्रास की रिसर्च अफेयर्स काउंसिल के द्वारा। तो अलग अलग डिसिप्लिन्स के जो भी रिसर्चर्स हैं, स्कॉलर्स हैं, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। A key objective of the event is to explore the latest advancement in various research domains presented through oral presentations, poster sessions, and product prototype showcases. What is Moody's revised GDP forecast for India in 2024? 2024 में भारत के लिए मूडीज का संशोधित जीडीपी पूर्वानुमान क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी है 6.8%। आपको जाना चाहिए मोदी ने 2024 के लिए भारत का जो जीडीपी फोरकास्ट है उसको 6.8% कर दिया है। इससे पहले मोदी ने अपना जो प्रोजेक्शन दिया हुआ था वो 6.1% बताया था। आप सभी जानते हैं जो भारत की रियल जीडीपी ग्रोथ है ये 8.4% रही है दिसंबर क्वार्टर में और 2023-24 के लिए 7.6%।
Who addressed the 53rd convocation of Utkal University in Bhubaneswar, Odisha? Orissa के भुवनेश्वर में उत्कल विश्वविद्यालय के तिरपनवें दीक्षांत समारोह को किसने संबोधित किया? सही आंसर ऑप्शन सी है Draupadi Murmu. President of India Draupadi Murmu ने उत्कल यूनिवर्सिटी भुवनेश्वर उड़ीसा के फिफ्टी थर्ड कॉन्वोकेशन को संबोधित किया है। साथ ही इन्होंने आपको जाना चाहिए धरणीधर यूनिवर्सिटी जो कि गैम्बरिया क्योंझर उड़ीसा में है, यहाँ tribes of Keonjhar people culture and heritage इस नेशनल सेमिनार को भी इनोग्रेट किया है। आपको बता दीजिए जो क्योंझर है ये एक ट्राइबल डोमिनेटेड डिस्ट्रिक्ट है। कई तरह की ट्राइब्स यहाँ पर देखने के लिए मिलती है, मुंडा, कोल, भुइयां, जुआंग, सांती, बथुड़ी, गोंड, संथल, ओरांग एंड कोंद। साथ ही उन्होंने एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल को भी इनोग्रेट किया है बादशाही मयूरभंज उड़ीसा में। और गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन को भी इन्होंने संबोधित किया है ब्रह्म कुमारी उड़ीसा कटक में। और twenty fifth convocation of Berhampur university जो कि बांजा बिहार गंजम उड़ीसा में है, इसे भी एड्रेस किया है। In which city is the National Institute of One Health located? National Institute of One Health किस शहर में स्थित है? सही आंसर ऑप्शन ए है नागपुर। आपको जाना चाहिए यूनियन कैबिनेट ने साइंटिस्ट एच लेवल की एक पोस्ट क्रिएट की है और ये पोस्ट क्रिएट की गई है National Institute of One Health Nagpur में डायरेक्टर की। ठीक है, साथ ही जो डायरेक्टर होंगे ये मिशन डायरेक्टर भी होंगे multi ministerial and multi sectoral national one health missions के लिए भी। साथ ही आपको जाना चाहिए कुछ और डिसीजन देख लेते हैं जो यूनियन कैबिनेट ने हाल ही में लिए हैं। यूनियन कैबिनेट ने जो सेकंड शेड्यूल है mines and minerals development and regulation act 1957 का इसमें अमेंडमेंट किया है और रॉयल्टी इसमें स्पेसिफाई की गई है बारह क्रिटिकल एंड स्ट्रेटेजिक मिनरल्स के लिए। इनके नाम आप देख सकते हैं और इस अब इन बारह की कर दी है। इसी तरह से अब जो total 24 critical and strategic minerals हैं इनका जो रॉयल्टी रेट्स स्पेसिफिकेशन है वो कार्य पूरा हो चुका है। ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑलरेडी फोर क्रिटिकल मिनरल्स की जो रॉयल्टी है वो 2022 में और तीन मिनरल्स की 2023 में स्पेसिफाई कर चुकी है। साथ ही आपको जानना चाहिए यूनियन कैबिनेट ने डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइजर्स का जो प्रपोजल है जिसके तहत उन्होंने कहा है कि खरीफ सीजन 2024 के लिए न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी को फिक्स किया जाए फॉस्फेटिक एंड पोटेशिक फर्टिलाइजर्स के, इसको भी इन्होंने अप्रूवल दे दिया है यूनियन कैबिनेट ने। साथ ही तीन नए फर्टिलाइजर ग्रेड्स को भी इंक्लूड किया गया है इस न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी स्कीम के तहत। जो टेंटेटिव बजटरी रिक्वायरमेंट है फॉर खरीफ सीजन 2024 ये चौबीस हज़ार चार सौ बीस करोड़ रुपये का रहेगा। साथ ही ministry of agriculture and farmers welfare ने सेकंड एडवांस एस्टिमेट्स रिलीज़ किए हैं of major agriculture crops kharif and rabi season 2023-24 के लिए और बताया गया है कि जो खरीफ फूड ग्रेन प्रोडक्शन है ये पंद्रह सौ इकतालीस दशमलव आठ सात एल एम टी और रबी फूड ग्रेन प्रोडक्शन पंद्रह सौ इक्यावन दशमलव छः एक एल एम टी रहने वाला है। Who inaugurate the electronic data interchange At land customs stations of the North East region? उत्तर पूर्व क्षेत्र के भूमि सीमा शुल्क स्टेशनों में इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज का उद्घाटन किसने किया? सही आंसर ऑप्शन डी है Nirmala Sitharaman. Union Minister for Finance and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman, इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज को इनॉग्रेट किया है। कहाँ पर? Land custom stations of North East region. North East region में जो भी लैंड कस्टम्स स्टेशन हैं वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज को इनॉग्रेट किया है। इसी के साथ अब क्या होगा, जो movement of goods and custom clearance है वो और एफिशिएंट हो जाएगी। The Prime Minister Narendra Modi inaugurate the HURL Sindri fertilizer plant in which state? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में HURL Sindri उर्वरक संयंत्र का उद्घाटन किया? सही आंसर ऑप्शन सी है झारखंड। देखिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान उर्वरक एंड रसायन लिमिटेड का जो सिंदरी फर्टिलाइजर प्लांट है सिंदरी धनबाद झारखंड में, इसे राष्ट्र को समर्पित किया है। इसकी आधारशिला 2018 में प्रधानमंत्री द्वारा रखी गई थी। आपको जानना चाहिए हिंदुस्तान उर्वरक एंड रसायन लिमिटेड एक जॉइंट वेंचर कंपनी है अलग अलग पीएसयू की, जैसे NTPC, IOCL, CIL, Fertilizer Corporation of India, Hindustan Fertilizer Corporation Limited, इन सभी के बीच में। साथ ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान उर्वरक एंड रसायन लिमिटेड फर्टिलाइजर प्लांट को इनॉग्रेट किया है बरौनी बिहार में। Coal India Limited recently entered into an MOU with which Indian Institute of Management for multimodal connectivity infrastructure in coal transportation. Coal India Limited ने हाल ही में कोयला परिवहन में मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी बुनियादी ढांचे के लिए किस भारतीय प्रबंध प्रबंधन संस्थान के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन डी है IIM Mumbai and IIM Sambalpur. Coal India Limited ने एक एमओयू साइन किया है Indian Institute of Management Mumbai and Indian Institute of Management Sambalpur के साथ, ताकि जो कोल ट्रांसपोर्टेशन कनेक्टिविटी है उसको बढ़ाया जा सके। आपको जानना चाहिए भारत जो है फिफ्थ लार्जेस्ट कोल रिजर्व है भारत में ग्लोबली और सेकंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है भारत कोल का। आपको जानना चाहिए Chhattisgarh based South Eastern Coalfields Limited की जो गेवरा माइन है ये एशिया की लार्जेस्ट कोल माइन बनने वाली है। हाल ही में आ, सरकार द्वारा आ, इसको परमिशन दे दी गई है कि 70 मिलियन टन्स पर एनम तक का प्रोडक्शन ये कर सकती है। फिलहाल ये 52.5 मिलियन टन्स का प्रोडक्शन करती है। यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने 100 क्यूब कॉन्क्लेव को एड्रेस किया है आईआईएम संबलपुर उड़ीसा में। साथ ही उन्होंने आई हब फाउंडेशन को भी इनॉग्रेट किया है आईआईएम संबलपुर में। 100 क्यूब स्टार्टअप कॉन्क्लेव का मकसद है कि 100 स्टार्टअप्स और हर एक की जो एवरेज वर्थ है वो 100 करोड़ हो, ठीक है। तो इस तरह के स्टार्टअप्स तैयार करना दो हज़ार छत्तीस जब 2036 तक, जब बिहार अपनी हंड्रेड एनिवर्सरी सेलिब्रेट करे। साथ ही प्रधान ने प्रोजेक्ट ओडिसर्व को भी लॉन्च किया है संबलपुर उड़ीसा में to prepare young graduates of Odisha for employment opportunities in the financial services sector.
What is the gross goods and services tax revenue collected for February 2024? फरवरी 2024 में एकत्रित सकल वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी राजस्व कितना है? सही आंसर ऑप्शन सी है एक लाख अड़सठ हज़ार तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए। Goods gross goods and services tax यानी कि जीएसटी रेवेन्यू जो तो फरवरी 2024 के लिए रहा वो एक लाख अड़सठ हज़ार तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए रहा है। 12.5% का इंक्रीज देखने के लिए मिला है यदि हम 2023 के फरवरी महीने से कंपेयर करें। ठीक है, तो जो डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस हैं यहाँ पर जीएसटी में ग्रोथ देखी गई तेरह दशमलव नौ प्रतिशत की। वहीं अगर हम जो गुड्स इंपोर्ट करते हैं उन पर जीएसटी की बात करें तो 8.5% का इंक्रीज देखा गया है। GST revenue net of refunds फरवरी 2024 में 1.51 लाख करोड़ रुपीस का रहा है, 13.6% की ग्रोथ देखी गई है। फरवरी 2024 तक हम total gross GST collection for the current fiscal year यानी कि पूरे फिस्कल ईयर की बात करें तो 18.40 लाख करोड़ रुपीस रहा है, यानी कि 11.7% की वृद्धि देखी गई है। Average monthly gross collection fiscal year 2023-24 के लिए 1.67 लाख करोड़ रुपीस रहा है। GST revenue net of refunds फरवरी 2024 तक अगर हम पूरे करंट फिस्कल ईयर का बात करें तो 16.36 लाख करोड़ रुपीस रहा है। Union Minister Doctor Mansukh Mandaviya inaugurated three centers of Central Institute of Petrochemicals Engineering and Technology in which states? केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने किस राज्य में Central Institutes of Petrochemicals Engineering and Technology के तीन केंद्रों का उद्घाटन किया? सही आंसर ऑप्शन डी है Himachal Pradesh, Jharkhand and Madhya Pradesh. Union Minister of Chemicals and Fertilizers and Health and Family Welfare Doctor Mansukh Mandaviya, इन्होंने Central Institute of Petrochemicals Engineering and Technology यानी कि सी आई पेट, इसके तीन सेंटर्स इनोग्रेट किए हैं, एक हिमाचल प्रदेश में, दूसरा झारखंड में, तीसरा मध्य प्रदेश में। तो अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तो हिमाचल प्रदेश के बड्डी में और झारखंड के रांची में और एमपी के ग्वालियर में। साथ ही डॉक्टर मांडविया ने AYUSH ICMR Advanced Centre for Integrated Health Research इसको लॉन्च किया है एम्स न्यू दिल्ली में। Union minister doctor Jitendra Singh ने हाल ही में first ever science experience centre and biofuel centre की आधारशिला रखी है CSIR Indian Institute of Chemical Technology Hyderabad के प्रीमाइसिस में। Where is India's first small scale LNG unit setup by GAIL? GAIL द्वारा भारत की पहली लघु स्तरीय एलएनजी इकाई कहाँ स्थापित की गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है Vijaypur, Madhya Pradesh. Union Minister for Petroleum and Natural Gas and Housing and Urban Affairs Hardeep Singh Puri, इन्होंने 201 सीएनजी स्टेशंस और इंडिया का first small scale LNG unit जो कि गेल द्वारा निर्मित है इसे राष्ट्र को समर्पित किया है। जो ये 201 सीएनजी स्टेशंस हैं इनको सेटअप किया गया है 15 city gas distribution entities of GAIL group के द्वारा अक्रॉस 17 स्टेट्स। और जो इंडिया का first small scale LNG unit है इसको सेटअप किया गया है गेल द्वारा विजयपुर मध्य प्रदेश यूनिट में।
आपको जाना चाहिए N L, N L C India green energy limited ने एक पावर परचेज एग्रीमेंट साइन किया है गुजरात ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड के साथ 600 मेगावाट सोलर पावर प्रोजेक्ट के लिए। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने हाल ही में ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी को अप्रूव किया है। साथ ही एक उस प्रपोजल को भी मंजूरी दी है जिसके तहत 800 मेगावाट की दो यूनिट्स बनाई जाएंगी अनपारा सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में एनटीपीसी के साथ मिलकर 8,624 करोड़ रुपए की लागत से। आरईसी लिमिटेड ने unit of science and education educational development के साथ एक पार्टनरशिप की है to support the education of around 75,500 children of Siddharthnagar district, Uttar Pradesh.
Where has INS Jatayu been commissioned? INS Jatayu को कहाँ कमीशन किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है मिनिकॉय। आपको जाना चाहिए कि आईएनएस जटायु इसी मिन, इसे मिनिकॉय आइलैंड लक्षद्वीप में कमीशन कर दिया गया है और इस मौके पर एडमिरल आर हरि कुमार जो कि चीफ है नेवल स्टाफ के और लक्षद्वीप के एडमिनिस्ट्रेटर प्रफुल्ल के पटेल भी मौजूद रहे। आपको बता दें जो मिनिकॉय आइलैंड है ये लक्षद्वीप के सदर्न मोस्ट में है। INS Jatayu naval officer in charge Lakshadweep southern naval command के अंडर में जो है ऑपरेशनल रहेगा। आपको जाना चाहिए INS Jatayu second naval base है जो लक्षद्वीप में है इंडियन नेवी का। इससे पहले कवरत्ती में भी है आईएनएस द्वीपरक्षक। आपको जाना चाहिए जो नवल बेस बनाया गया है जिसने बनाया गया है ताकि जो एंटी पायरेसी और एंटी नारकोटिक्स ऑपरेशंस अच्छे से चलाए जा सके वेस्टर्न अरेबियन सी में। साथ ही आपको जाना चाहिए इंडियन नेवी ने हाल ही में first M H sixty R multi role helicopter squadron I N A S three three four Sea Hawks इसको भी कमीशन किया है I N S Garud Kochi में। और अगर हम इसकी थोड़ी हिस्ट्री की बात करें तो भारत द्वारा साल 2020 में 24 यानी कि 24 एम एच सिक्सटी आर के लिए एक डील साइन की गई थी 2.4 बिलियन यूएस डॉलर की डील यूएस गवर्नमेंट से कि इनको प्रोक्योर किया जा सके, चौबीस M H sixty R multi role helicopter को प्रोक्योर किया जा सके। इन्हें प्रोड्यूस किया जाता है लॉकहीड मार्टिन के द्वारा। साथ ही आपको जानना चाहिए आईएनएस विक्रमादित्य पर डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने first naval commanders conference of 2024 को संबोधित किया है। यह हाइब्रिड मोड पर संपन्न हुई। In which city did Prime Minister Narendra Modi inaugurate India's first under water metro? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है कोलकाता। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इंडिया की first under water metro line को इनॉग्रेट किया है कोलकाता में और इसमें सवारी भी की। एस्प्लेनेड से जो है हावड़ा मैदान के बीच में ये चला है। Howrah Maidan Esplanade section under water metro line ये फर्स्ट ट्रांसपोर्टेशन टनल है जो कि रिवर के अंदर है, रिवर के नीचे है भारत में। ठीक है, तो फर्स्ट है अंडर वाटर जो मेट्रो स्टेशन बना है या टनल बनी है। ये हुगली रिवर कोलकाता ये जो है हुगली रिवर के अंडर से पास होती है, कोलकाता और हावड़ा इसके ईस्ट और वेस्ट बैंक्स पर है रेस्पेक्टिव, यानी कि कोलकाता तो जो है ईस्ट बैंक पर है और हावड़ा वेस्ट बैंक पर है। ठीक है, ये डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन भी है भारत में। ठीक है, 33 मीटर डीप। जो ईस्ट वेस्ट मेट्रो कॉरिडोर है कोलकाता का, including 4.8 kilometre stretch between Howrah Maidan and Esplanade, इसमें जो है 520 मीटर अंडर रिवर टनल है और टोटल जो 16.6 किलोमीटर लेंथ है उसमें से 10.8 किलोमीटर अंडरग्राउंड है with tunnel under a Hooghly river. अच्छा, आपको जानना चाहिए जो कोलकाता मेट्रो मेट्रो है ना, ये भारत की first operational rapid transit system है। उन्नीस सौ चौरासी में सबसे पहले यही शुरुआत हुई थी कोलकाता मेट्रो की। Who has become the fourteenth player to play hundred test matches for India? Bharat के लिए सौ टेस्ट मैच खेलने वाले चौदहवें खिलाड़ी कौन बन गए हैं? सही आंसर ऑप्शन डी है रविचंद्रन अश्विन। आपको जाना चाहिए रविचंद्रन अश्विन फोर्टीन्थ प्लेयर बने हैं जिन्होंने हंड्रेड टेस्ट मैच खेले हैं भारत के लिए और ये कीर्तिमान इन्होंने हासिल किया है इंग्लैंड के खिलाफ जो फिफ्थ टेस्ट मैच खेला जा रहा है Himachal Pradesh cricket association stadium Dharamshala में। अश्विन ने अपना टेस्ट डेब्यू वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट किया था न्यू दिल्ली में 2011 में। इससे पहले हमने देखा था कि अश्विन सेकंड इंडियन बने हैं अनिल कुंबले के बाद जिन्होंने 500 टेस्ट विकेट्स लिए हैं। 500 टेस्ट शिकार इनका इंग्लैंड के जैक क्रॉली रहे। आपको ये भी जानना चाहिए फोर्टीन प्लेयर बने हैं, इनसे पहले आ, किन लोगों ने सौ या इससे ज़्यादा मैचेस खेले हैं टेस्ट मैचेस। सचिन तेंदुलकर ने सबसे ज़्यादा खेले हैं 200, फिर राहुल द्रविड़, वी एस लक्ष्मण, अनिल कुंबले, कपिल देव, सुनील गावस्कर, दिलीप वेंगसरकर, सौरव गांगुली, विराट कोहली, ईशांत शर्मा, हरभजन सिंह, चेतेश्वर पुजारा। एम एस धोनी इस आ, सूची में नहीं है। क्रिकेट से संबंधित आपको जानना चाहिए कि शहबाज नदीम, इन्होंने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से, सभी प्रारूप से अपना रिटायरमेंट ले लिया है। The Reserve Bank of India signed M O U to promote use of local currencies for cross-border transactions with which central bank? भारतीय रिजर्व बैंक ने किस केंद्रीय बैंक के साथ सीमा पार लेन देन के लिए स्थानीय मुद्राओं के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन ए है bank Indonesia. Reserve Bank of India and Bank Indonesia, जो कि इंडोनेशिया का सेंट्रल बैंक है, इन्होंने एमओयू साइन किया है ताकि जो लोकल करेंसीज हैं उनमें क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शंस हो सके। लोकल करेंसीज मतलब एक तो इंडियन रूपी भारत का और इंडोनेशिया इंडोनेशियन रुपया इंडोनेशिया का। अच्छा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक और सर्कुलर देख लेते हैं। इन्होंने जो है कई टाइम से जो पुणे सहकारी बैंक लिमिटेड शिवाजी नगर पुणे महाराष्ट्र है, इसे अंडर डायरेक्शंस रखा हुआ है और 10 मार्च 2024 को इसकी अवधि खत्म हो रही थी, तो और एक्सटेंड कर दिया है तीन महीने के लिए 10 जून 2024 तक।
Which global research firm downgraded its rating on State Bank of India, ICICI Bank and Yes Bank? किस वैश्विक शोध फर्म ने भारतीय स्टेट बैंक, आईसीआईसीआई बैंक और येस बैंक पर अपनी रेटिंग घटा दी है? सही आंसर ऑप्शन सी है Goldman Sachs. Global research firm Goldman Sachs, इन्होंने अपनी जो रेटिंग है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लिए, आईसीआईसीआई बैंक के लिए और इस बैंक के लिए डाउनग्रेड कर दी है, ठीक है। और आपको जानना चाहिए एसबीआई और आईसीआईसीआई की रेटिंग की अगर हम बात करें तो एसबीआई को इसने बाय कैटेगरी से न्यूट्रल बेसिस पर कर दिया है और दोनों को ही, आईसीआईसीआई बैंक को भी और एसबीआई को भी, ठीक है, बाय कैटेगरी से न्यूट्रल बेसिस पर कर दिया है। वहीं इसने येस बैंक को न्यूट्रल से सेल कैटेगरी पर कर दिया है, बल जबकि जो एचडीएफसी बैंक है उसको बाय कैटेगरी पर ही रखा है। Who won the first prize in the National Youth Parliament Festival 2024? राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है यतिन भास्कर दुग्गल। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला और Union Minister for Sports and Youth Affairs Anurag Singh Thakur, इन्होंने Central Hall of Parliament New Delhi में नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल 2024 को संबोधित किया। यतिन भास्कर दुग्गल जो कि हरियाणा से है, इन्होंने फर्स्ट प्राइज जीता है इस नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल 2024 में। Which city hosted National Conference on Accelerating Sustainable Development Goals? किस शहर ने सतत विकास लक्ष्यों में तेजी लाने पर राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की? सही आंसर ऑप्शन ए है जयपुर। आपको जाना चाहिए नीति आयोग ने National Conference on Accelerating Sustainable Development Goals को ऑर्गेनाइज किया है, किसके साथ मिलकर? गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान के साथ मिलकर जयपुर में, और टेक्निकल पार्टनर्स रहे UNDP and UN in India. अच्छा, अगर हम नीति आयोग से संबंधित और Current Affairs की बात करें तो टेक्नोलॉजीज भारत में जो है अच्छे से लाई जा सके, यूथ एम्पावरमेंट किया जा सके, इसके लिए अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग ने मेटा के साथ मिलकर फ्रंटियर टेक्नोलॉजी लैब्स को लॉन्च किया है। तो स्कूल्स में इस तरह की लैब्स जो है स्थापित की जाएंगी ताकि जो फ्रंटियर टेक्नोलॉजीज हैं उनके क्षेत्र में आगे बढ़ा जा सके। यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव, इन्होंने नीति आयोग का NITI for states platform launch किया है न्यू दिल्ली में। NITI for States is a cross sectoral knowledge platform designed to become a public digital public infrastructure for public and for policy and good governance. Ashwini Vaishnaw also inaugurated Viksit Bharat Strategy Room at NITI Aayog. तो एक तरह का प्लेटफॉर्म है ये जहाँ पर अपनी राय रख सकते हैं पॉलिसी फॉर्मेशन से संबंधित। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने ninth National Conference on Economics of Competition Law इसको ऑर्गेनाइज किया है न्यू दिल्ली में। Indian Institute of Petroleum signed MOU with which state government for pine needles based fuel making technology. भारतीय पेट्रोलियम संस्थान ने पाइन नीडल्स आधारित ईंधन बनाने की तकनीक के लिए किस राज्य सरकार के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है उत्तराखंड।
आपको जाना चाहिए कि एमओयू साइन किया गया है CSIR Indian Institute of Petroleum Dehradun और Uttarakhand State Council for Science and Technology UCOST के बीच में। और ये जो एमओयू है ये आदर्श चंपावत मिशन के तहत साइन किया गया है, जिसके तहत चंपावत में pine needles based fuel making technology को डिप्लॉय किया जाएगा। आपको जाना चाहिए कि मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने एक एग्रीमेंट साइन किया है Indian Institute of Science Bangalore के साथ, जिसके तहत International Centre of Excellence for Dams को इस्टेब्लिश किया जाएगा। What percentage increase was approved by the Union Cabinet for dearness allowance over the existing rate? Union Cabinet ने महंगाई भत्ते में मौजूदा दर से कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन बी है फोर परसेंट। देखिए यूनियन कैबिनेट ने डियरनेस अलाउंस में वृद्धि की है डीए में, सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए, और जो डियरनेस रिलीफ है पेंशनर्स के लिए। कब से चालू हो चुका है? एक जनवरी 2024 से इसको लागू किया जा चुका है और चार प्रतिशत की वृद्धि देखने के लिए मिली है। फिलहाल कितना रेट है इसका डियरनेस अलाउंस का? 46 परसेंट, तो फोर परसेंट और बढ़ गया है, यानी कि 50 परसेंट हो गया है। और सरकार कितना खर्च करने वाली है इस ये जो चार परसेंट और बढ़ाया गया है, सरकार के ऊपर जो खर्चा आएगा वो आएगा बारह हज़ार आठ सौ अड़सठ दशमलव सात दो करोड़ पर एनम का। सरकार ने भी कहा है कि ये जो इंक्रीज़ किया गया है, ये जो सेवन्थ सेंट्रल पे कमीशन की रिकमेंडेशन पर जो एक्सेप्टेड फॉर्मूला है उसके बेसिस पर किया गया है। तो 50 परसेंट हो गया है डियरनेस अलाउंस, और इसी के साथ जो न्यू ग्रेचुइटी लिमिट है वो भी बढ़ चुकी है, पहले 20 लाख थी अब 25 लाख हो जाएगी। आपको जाना चाहिए जो ये डीए होता है और डीआर होता है, यानी कि डियरनेस अलाउंस होता है और डियरनेस रिलीफ होता है, इसको consumer price index industrial workers के बेस पर रिवाइज किया जाता है साल में दो बार। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, किस बेसिस पर किया जाता है, सीपीआई आईडब्ल्यू के बेसिस पर। What is the approved budget outlay for the India AI mission? India AI mission के लिए स्वीकृत बजट परिव्यय कितना है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा दस हज़ार तीन सौ इकहत्तर दशमलव नौ दो करोड़ रुपए। यूनियन कैबिनेट ने एक comprehensive national level India AI mission को मंजूरी दे दी है, जिसकी बजट आउटले है दस हज़ार तीन सौ इकहत्तर दशमलव नौ दो करोड़ रुपए। आपको जानना चाहिए इसमें जो भी पब्लिक सेक्टर है या प्राइवेट सेक्टर है उनको प्रोत्साहन किया जाएगा कि आप एआई इनोवेशन में जो है आगे आइए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संबंधित इनोवेशन जो सरकार के भी काम आ सके, पब्लिक पॉलिसी फॉर्मुलेट करने में जो है मददगार हो। तो आपको जानना चाहिए ये ये मिशन है, इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा India AI independent business division के द्वारा अंडर डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन। सात कंपोनेंट है इसके, India AI compute capacity, India AI innovation centre, India AI data sets platform, India AI application development initiative, India AI future skills, India AI startup financing और सेफ एंड ट्रस्टेड एआई।
What is the financial outlay of the Unnati 2024 scheme? Unnati 2024 योजना का वित्तीय परिव्यय कितना है? सही आंसर ऑप्शन डी है रुपीज़ 10,037 करोड़, दस हज़ार सैंतीस करोड़ रुपए इसका परिव्यय है। आपको जानना चाहिए यूनियन कैबिनेट ने Ministry of Commerce and Industry Department for Promotion of Industry and Internal Trade यानी कि D P double I T का जो प्रपोजल था कि उत्तर पूर्व ट्रांसफॉर्मेटिव इंडस्ट्रियलाइजेशन स्कीम 2024 यानी कि उन्नति 2024 को लॉन्च किया जाए, इस स्कीम को, इसे मंजूरी दे दी है। और टोटल फाइनेंशियल आउटले रहेगा इस स्कीम का दस हज़ार सैंतीस करोड़ रुपए। ये स्कीम जो है इफेक्टिव हो चुकी है क्योंकि नोटिफाई जब भी किया जाएगा तब इफेक्टिव हो जाएगी। और कब तक चालू रहेगी? 31 मार्च 2034 तक, with 8 years of committed liabilities. ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ये आपको जानना चाहिए। दो पार्ट्स में, पार्ट ए है इंसेंटिव्स टू एलिजिबल यूनिट्स, इसके लिए नौ हज़ार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए, और पार्ट बी है for implementation and institutional arrangements for the scheme, तीन सौ करोड़ रुपए इसके लिए दिए गए हैं। डीपीआईआईटी इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करेगा स्टेट्स के साथ मिलकर, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। अच्छा, इसमें कुछ चीज़ें देख लेते हैं, जैसे एप्लीकेशन पीरियड क्या रहेगा रजिस्ट्रेशन के लिए इकतीस तीन दो हज़ार छब्बीस तक। ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन, ठीक है, ये इकतीस मार्च दो हज़ार सत्ताईस तक दे दिया जाएगा एप्लीकेशन, मतलब एप्लीकेशन मंजूरी। कमेंसमेंट ऑफ प्रोडक्शन और ऑपरेशन, ठीक है, तो all eligible industrial units to commence their production और operation within four years from the grant of registration. Registration देने के चार सालों के अंदर अंदर अपना ऑपरेशन शुरू कर सकते हैं। Districts are categorized into two zones, पहला है zone A industry advance district, दूसरा है zone B industry backward districts. Earmarking of funds, 60% of the outlay of Part A has been earmarked to 8 Northeast states and 40% on first in first out basis. अच्छा, अगर हम इस उन्नति स्कीम की बात करें तो ये टोटली नाम में लिखा है उत्तर पूर्व नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए बनाई गई है, वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए और इंडस्ट्रीज़ का डेवलपमेंट वहाँ पर हो सके, युवाओं को रोजगार मिल सके। What is the approved minimum support price for raw jute for the 2024-25 season? 2024-25 season के लिए कच्चे जूट के लिए अनुमोदित न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है पाँच हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये पर quintal. Cabinet Committee on Economic Affairs, जिसकी अध्यक्षता प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने की, इन्होंने अपना अप्रूवल दे दिया है कि 2024-25 के लिए जो रो जूट है उस पर मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वो बढ़ा दिया गया है और इसको पाँच हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये पर क्विंटल कर दिया गया है 2024-25 सीजन के लिए, और पिछला जो प्राइस था उससे दो सौ पिचासी रुपये पर क्विंटल जो है यहाँ पर बढ़ाया गया है। जूट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर्स कोलकाता वेस्ट बंगाल में, ये आपको याद रखना है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो टी सेक्टर के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस है under the tea development and promotion scheme, इसको भी बयासी प्रतिशत तक बढ़ा दिया गया है, जहां दो सौ नब्बे दशमलव आठ एक करोड़ था, इसे बढ़ाकर पाँच सौ अट्ठाईस दशमलव नौ सात करोड़ रुपए कर दिया गया है अगले दो फाइनेंशियल ईयर्स के साथ के लिए।
यूनियन कैबिनेट ने जो टारगेट सब्सिडी है तीन सौ रुपये पर 14.2 केजी सिलेंडर, ठीक है, up to 12 refills per year, इसको कंटिन्यू करने की मंजूरी भी दे दी है जो भी बेनिफिशरी हैं प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लिए, ठीक है, उनके लिए। साथ ही हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन 2022-23 में के जो फाइनल एस्टिमेट हैं वो भी आउट हो चुके हैं। ये बताया गया है तीन सौ पचपन दशमलव चार आठ मिलियन टन्स, यानी कि दो हज़ार इक्कीस बाईस से eight point three zero million tons की ज़्यादा मतलब की बढ़ोतरी देखी गई है। अगर हम हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन की बात करें दो हज़ार तेईस चौबीस में, ऊपर वाला दो हज़ार बाईस तेईस के लिए है, ठीक है, फाइनल एस्टिमेट्स। ये दूसरा जो है ये तेईस चौबीस के लिए है, ये फर्स्ट एडवांस एस्टिमेट है। और ये कितना रहेगा हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन, तीन सौ पचपन दशमलव दो पाँच million tons. IndusInd Bank inked an MOU with which state government to focus on livestock health care management. IndusInd Bank ने पशुधन स्वास्थ्य देखभाल प्रबंधन के लिए किस राज्य सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश। देखिए इंडसइंड बैंक और भारत फाइनेंशियल इंक्लूजन लिमिटेड जो कि 100% सब्सिडरी है इंडसइंड बैंक की, उन्होंने एक एमओयू साइन किया स्टेट गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश के साथ ताकि लाइव स्टॉक हेल्थ केयर मैनेजमेंट किया जा सके राज्य में, ठीक है, और जो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश है वहाँ पर वेलफेयर स्कीम चलाई जा सके। उत्तर प्रदेश के बारे में आपको जाना चाहिए, फर्स्ट स्टेट बन गया है जिसने पाँच करोड़ आयुष्मान कार्ड्स इशू कर दिए हैं। आप सभी जानते हैं जो ये कार्ड्स हैं ये आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत जारी किए जाते हैं, जिसे 23 सितंबर 2018 में लॉन्च किया गया था नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2017 की रिकमेंडेशंस पर। What kind of immunity did the seven-judge bench of the Supreme Court recently rule against for members of parliament and state legislatures? उच्चतम न्यायालय की सात न्यायाधीशों की पीठ ने हाल ही में संसद और राज्य विधानसभा के सदस्यों के लिए किस प्रकार की छूट के विरुद्ध फैसला सुनाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है immunity from prosecution for taking bribes. देखिए members of parliament and state legislatures जो भी ब्राइब्स लेते हैं, रिश्वत लेते हैं आ, वोट करने के लिए या फिर किसी एक तरीके से बोलने के लिए किसी पक्ष में या फिर विपक्ष में बोलने के लिए, ठीक है, तो उनको प्रोसिक्यूट किया जाएगा, वो इस चीज़ से इम्यून नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। सुप्रीम कोर्ट की सेवन जज बेंच ने कहा है। इससे पहले उन्नीस सौ अट्ठानवे का जो जजमेंट था जेएमएम ब्राइबरी केस, उसमें इम्यूनिटी दी गई थी कि प्रोसिक्यूशन नहीं किया जा सकता इनका, ठीक है। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने अपने उस फैसले को ओवर रूल किया है। ओवर रूल यानी कि उसको जो है रिवर्स किया है उसको, ठीक है, ओवर रूल कर दिया है। और ये जो ये जो रूलिंग दी है सुप्रीम कोर्ट ने, अब ये राज्यसभा इलेक्शन हो या फिर प्रेसिडेंट एंड वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन हो, वहाँ पर भी शामिल रहेगा, ठीक है। कुछ जैसे आ, कोई एमपी है, ठीक है, वो सरकार नो कॉन्फिडेंस मोशन आया तो पैसे लेके उसके पक्ष में कर देता है वोट या फिर विपक्ष में कर देता है वोट, ठीक है। तो इस तरह के जो इंसिडेंट हैं वो देखने के लिए मिलते रहते हैं। अच्छा, इवेंट जो है इस तरह के वो देखने के लिए मिलते रहते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम के लीडर शिबू सोरेन और उनके कुछ पार्टी एमपीज थे, इनको ये एक्यूज़ किया गया कि इन्होंने रिश्वत ली, जो पीवी नरसिम्हा राव गवर्नमेंट के खिलाफ जो नो कॉन्फिडेंस मोशन आया था उसके अगेंस्ट वोट करने के लिए, ठीक है। तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में फाइव जज एससी बेंच ने इस केस को क्वैश कर दिया, खारिज कर दिया और कहा कि जो ये एमपीज़ हैं इनको इम्यूनिटी प्राप्त है अंडर आर्टिकल 105 सबसेक्शन 2, और इसी तरह की इम्यूनिटीज़ प्राप्त है स्टेट लेजिस्लेचर्स को आर्टिकल 194 के तहत। अब जो ये यूनानिमस वर्डिक्ट दिया गया है सात जज बेंच द्वारा, इसमें C J I G Y Chandrachud रहे, justice A S Bopanna, M M Sundresh, P S Narasimha, J B Pardiwala, Sanjay Kumar और मनोज मिश्रा रहे हैं। तो काफ़ी ऐतिहासिक फैसला ही दिया है।
Which ministry celebrates the sixth Poshan Pakhwada from ninth to twenty third March 2024? कौन सा मंत्रालय 9 से 23 मार्च 2024 तक छठा पोषण पखवाड़ा मना रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है Ministry of Women and Child Development. आपको जानना चाहिए 9 से 23 मार्च 2024 के बीच Ministry of Women and Child Development द्वारा सिक्स्थ पोषण पखवाड़ा सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि किस मिनिस्ट्री द्वारा। आपको जानना चाहिए जो ये एक्टिविटीज़ हैं इस पोषण पखवाड़ा में, ये कुछ थीम्स पर आधारित रहेंगी, जैसे पोषण भी, पढ़ाई भी, tradition and local dietary practices, focused sensitization around nutrition and health of pregnant women and I Y C F यानी कि infant and young child feeding practices. आपको ये जानना चाहिए कि हर साल पोषण पखवाड़ा ये मार्च के महीने मनाया जाता है, पंद्रह दिन तक चलता है और इसी तरह से राष्ट्रीय पोषण माह भी मनाया जाता है सितंबर के महीने में। तो कन्फ्यूज नहीं होना है, पोषण पखवाड़ा मार्च में और राष्ट्रीय पोषण माह सितंबर में। वहीं आपको जानना चाहिए कि आठ मार्च दो हज़ार अठारह को पोषण अभियान लॉन्च किया गया था। In which city was India's first national dolphin research centre inaugurated? Bharat का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किस शहर में किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है पटना। आपको जानना चाहिए जो इंडिया का फर्स्ट सेंटर है जो इंडेंजर्ड गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन है उनके कंजर्वेशन से संबंधित, वो हाल ही में पटना में ओपन हुआ है। इसका नाम है national dolphin research centre. Bihar के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने इसको इनोग्रेट किया है। आपको जानना चाहिए जो गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन है इंडिया की नेशनल एक्वाटिक एनिमल है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल वन में इसको प्रोटेक्ट किया गया है। साथ ही इंडेंजर्ड स्पीसीज की कैटेगरी इसको दी गई है International Union for Conservation of Nature IUCN के द्वारा।
आपको ये भी जानना चाहिए कि Gangetic river dolphin one of the four fresh water dolphin species in the world में से है, यानी कि वर्ल्ड में जो चार फ्रेश वाटर डॉल्फिन स्पीसीज पाई जाती है उनमें से एक है गैंगेटिक डॉल्फिन, डॉल्फिन। बाकी की जो तीन है वो यांगचे रिवर चाइना में, यहाँ तो अब एक्सटिंक्ट हो चुकी है, इंडस रिवर पाकिस्तान और अमेज़न रिवर साउथ अमेरिका में पाई जाती है। आपको ये भी जानना चाहिए कि डॉल्फिन ये इंडिया, बांग्लादेश एंड नेपाल में पाई जाती है, ब्लाइंड होती है, ठीक है, और अपना रास्ता या फिर अपना शिकार खोजने के लिए इको लोकेशन का यूज़ करती है। इको लोकेशन मतलब इन ये जो साउंड छोड़ती है वो इको होकर इनके पास वापस लौटती है, तो उससे इन्हें पता चल जाता है कि रास्ता किधर है या फिर कोई रुकावट है आगे या फिर कोई शिकार है, ठीक है। अच्छा, आपको बता दें सबसे ज़्यादा जो डॉल्फिन है ऑलमोस्ट हाफ पूरे देश में जितनी है उससे हाफ जो है बिहार में ही है, ठीक है। और डॉल्फिन्स को टर्बुलेंट वाटर काफ़ी पसंद होता है, जहाँ पर इनफ फिश मिल सके इनके लिए। When is the international day of women जजेस सेलिब्रेटेड? अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी है मार्च टेन। आपको जानना चाहिए इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस ये टेन मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। दो हज़ार चौबीस में इसका थीम रहेगा women in justice, women for justice. Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Sela tunnel project in which state? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में सेला सुरंग परियोजना का उद्घाटन किया? सही आंसर ऑप्शन डी है अरुणाचल प्रदेश। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर में विकसित भारत विकसित नॉर्थ ईस्ट प्रोग्राम को जो है लॉन्च किया और इसी दौरान इन्होंने सेला टनल प्रोजेक्ट भी राष्ट्र को समर्पित की। सेला टनल की अगर हम बात करें, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि बी आर ओ द्वारा बनाई गई है इसको तेरह हज़ार फीट की एल्टीट्यूड पर। ये तेजपुर आसाम को तवांग जो कि वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल प्रदेश में है, इससे कनेक्ट करता है। सेला टनल को ऑस्ट्रियन टनलिंग मेथड से बनाया गया है। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाल ही में अट्ठाईस सौ अस्सी मेगावाट का दिबांग मल्टीपर्पज़ हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो कि एन एच पी सी लिमिटेड द्वारा बनाया जा रहा है लोअर दिबांग वैली डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल प्रदेश में, इसकी भी आधारशिला रखी है। दो सौ अठहत्तर मीटर्स हाई डैम है और ये हाईएस्ट आरसीसी डैम रहने वाला है वर्ल्ड का, यानी कि रोलर कॉम्पैक्टेड कंक्रीट डैम रहने वाला है पूरे वर्ल्ड में। How many Indian Air Force units were honored with the President's Standard and Colors at Air Force Station in Hindon, Uttar Pradesh? Uttar Pradesh के हिंडन में वायुसेना स्टेशन पर कितनी भारतीय वायुसेना इकाइयों को राष्ट्रीय ध्वज और पताका से सम्मानित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा फोर। देखिए प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने प्रेसिडेंट्स कलर दिए हैं दो fighters squadron of Indian Air Force and president's colour दिए हैं two formation of Indian Air Force. कहाँ पर हुआ ये समारोह? Air force station Hindon Uttar Pradesh में।
तो ऐसा पहली बार है जब प्रेसिडेंट्स कलर और प्रेसिडेंट स्टैंडर्ड ये दोनों एक साथ दिए गए हैं। अमूमन क्या होता है कि पिछले 25 सालों से क्या होता आ रहा है कि अलग अलग सेरेमनीज ही होती हैं। तो दो फाइटर्स स्क्वाड्रन्स जो है इंडियन एयरफोर्स के, उन्हें प्रेसिडेंट्स स्टैंडर्ड दिया गया है, प्रेसिडेंट फ्लैग दिया गया है। इसमें है नंबर 45 फ्लाइंग डैगर्स जो कि first light combat aircraft squadron है इंडियन एयरफोर्स की, और दूसरा है नंबर 221 स्क्वाड्रन वैलियंट्स। ठीक है, अच्छा उसके बाद अगर हम बात करें 11 बेस रिपेयर डिपो और 509 सिग्नल यूनिट, इन्हें प्रेसिडेंट्स कलर दिया गया है। प्रेसिडेंट आप सभी जानते हैं जो हमारे आर्म्ड फोर्सेस हैं उनके सुप्रीम कमांडर होते हैं या होती हैं। Panama has become the 97th member country of which international organisation? Panama हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का सत्तान सत्तानवेवा सदस्य देश बना है? सही आंसर ऑप्शन बी है इंटरनेशनल सोलर अलायंस आईएससी। तो पनामा हाल ही में इंटरनेशनल सोलर अलायंस का सत्तावनवा सत्तानवेवा मेंबर नेशन बना है, नाइन्टी सेवन्थ मेंबर नेशन बना है, ऑफिशियली उसने रेटिफाई कर दिया है। आपको बता दें जो आईएसए है ये इसमें 120 से ज़्यादा सिग्नेटरी कंट्रीज़ हैं, ज़्यादातर वे कंट्रीज़ हैं जो सनशाइन कंट्रीज़ हैं, यानी कि या तो कम्प्लीटली या फिर partly Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn के बीच में जो है लाई करती हैं। तो अब यहाँ से एक स्टेटमेंट क्वेश्चन भी बन जाता है, तो क्या जो जो टॉपिक्स में लाई नहीं करती क्या वो इसका मेंबर सदस्य नहीं बन सकती? तो ऐसा नहीं है, जो और जो कंट्रीज़ हैं जो ट्रॉपिक्स में नहीं है वो भी इसकी मेंबर कंट्रीज़ बन सकती हैं और हर बेनिफिट उन्हें मिलता है except voting rights, voting rights उन्हें नहीं मिलते हैं। और I S से आप सभी जानते हैं इंडिया और फ्रांस के जॉइंट एफर्ट्स इसको लॉन्च किया गया। हेडक्वार्टर्स गुरुग्राम हरियाणा में है। Doctor Ajay Mathur director general है इंटरनेशनल सोलर अलायंस के। Where is the agriculture integrated command and control centre inaugurated? कृषि एकीकृत कमान एवं नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है न्यू दिल्ली। आपको जानना चाहिए कि union minister of agriculture and farmers welfare Arjun Munda, इन्होंने कृषि भवन नई दिल्ली में agriculture integrated command and control centre को जो है इनोग्रेट किया है to empower the farmers of the country by equipping them with information services and facilities. The objective of this new initiative is to provide farmers the information about the reality of the farm and also to find out what are the real challenges in the agriculture sector. In Space Technical Center inaugurated in which city? In Space तकनीकी केंद्र का उद्घाटन किस शहर में किया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है Ahmedabad. Union minister doctor Jitendra Singh ने इन स्पेस टेक्निकल सेंटर को इनोग्रेट किया है। Indian National Space Promotion and Authorisation Centre यानी कि इन स्पेस का हेडक्वार्टर्स जो भोपाल एरिया अहमदाबाद में है इस जगह पर।
Bopal area, Bhopal, Bhopal नहीं, भोपाल तो मध्य प्रदेश में, Bopal area of Ahmedabad. In space technical centre आपको बता दें ये रॉकेट्स को डेवलप करने में हेल्प करेगा, सैटेलाइट्स तो करेगा ही। इसरो के चीफ एस सोमनाथ है, आप सभी जानते हैं। Which country received measles and rubella champion award for exemplary efforts in measles and rubella disease prevention? खसरा और रुबेला रोग की रोकथाम में अनुकरणीय प्रयासों के लिए किस देश को खसरा और रुबेला चैंपियन पुरस्कार मिला है? सही आंसर ऑप्शन ए है इंडिया। आपको जानना चाहिए कि दे, हमारे देश यानी कि इंडिया के जो टायरलेस एफर्ट्स रहे हैं मीजल्स एंड रुबेला को आ, से लड़ने के लिए, इसी इसी वजह से इंडिया को जो है prestigious measles and rubella champion award दिया गया है मीजल्स एंड रुबेला पार्टनरशिप के द्वारा। कहाँ पर? American Red Cross headquarters Washington DC USA में। आपको जानना चाहिए जो मीजल्स एंड रुबेला है ये वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीजेज हैं और एमआर वैक्सीन जो है ये इंडिया का जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है 2017 से ही इसका भी हिस्सा है। Where did the Sea Defenders 24 exercise culminate between India and the US? Bharat और अमेरिका के बीच सी डिफेंडर्स 2024 अभ्यास कहाँ समाप्त हुआ? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा Port Blair Andaman and Nicobar Islands. देखिए मैरीटाइम सिक्योरिटी एक्सरसाइज जिसका नाम सी डिफेंडर्स 2024 है, ये Indian Coast Guard and United States Coast Guard के बीच में हाल ही में संपन्न हुआ है Port Blair Andaman and Nicobar Islands में। और इस एक्सरसाइज के दौरान Indian Coast Guard helicopter and Dornier aircraft इन्होंने search and rescue and pollution response demonstration यहाँ पर किया है। यूएस की ओर से यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स का जो कोस्ट गार्ड कटर है बेर्थोल्फ, ये भी यहाँ पर पहुँचा था। Union Minister R K Singh laid the foundation stone of Barethi solar power project in which state? केंद्रीय मंत्री आर के सिंह ने किस राज्य में बरेथी सौर ऊर्जा परियोजना की आधारशिला रखी है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मध्य प्रदेश। देखिए Union Minister for Power and New and Energy R K Singh और Union Minister for Social Justice and Empowerment doctor Virendra Kumar, इन्होंने मध्य प्रदेश में एनटीपीसी के बरेथी सोलर पावर प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी है। 630 मेगावाट का ये सोलर प्रोजेक्ट जो है 3200 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट से बन रहा है और जब पूरा बन जाएगा ये तो 3 लाख से ज़्यादा घरों को जो है बिजली प्रोवाइड कराएगा। Which fintech unicorn recently introduced an AI chatbot for payments and payroll management named Ray? हाल ही में किस फिनटेक यूनिकॉर्न ने भुगतान और पेरोल प्रबंधन के लिए रे नामक एआई चैटबॉट पेश किया है? सही आंसर ऑप्शन सी है रेजर पे। देखिए फिनटेक यूनिकॉर्न रेजर पे इसने एक एआई चैटबॉट लॉन्च किया है पेमेंट्स के लिए और पेरोल मैनेजमेंट के लिए, इसका नाम है रे, आर ए वाई। कुछ और इसी तरह के फाइनेंस संबंधित न्यूज़ देख लेते हैं। Kotak Mahindra life insurance company यानी कि कोटक लाइफ ने कोटक गेन नाम का एक नॉन लिंक्ड पार्टिसिपेटिंग प्लान जो है अनवेल किया है।
इंडिया का जो सर्विस सेक्टर ग्रोथ मोमेंटम है वो ईज हुआ थोड़ा फरवरी में, लेकिन जो है रोबस्ट बना हुआ है, मजबूत बना हुआ है, ठीक है। और HSBC India service business activity index जो भारत का है वो 60.6 पर पहुंच गया फरवरी में, जबकि जनवरी में 61.8 था। तो अगर 50 है या 50 से ज़्यादा है तो इसका मतलब एक्सपेंड हो रहा है। रेटिंग एजेंसी क्राइसिल ने इंडिया आउटलुक रिपोर्ट में ये कहा है कि जो भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ है अगले फाइनेंशियल ईयर में फिस्कल 25 में ये 6.8% रहेगी, ठीक है। पहले इन्होंने 6.4% बताया था। साथ ही आपको जाना है कि एसेंचर जो कंपनी है इन्होंने यूडासिटी इसे एक्वायर कर लिया है, जो कि कैलिफोर्निया बेस्ड एडटेक प्लेटफॉर्म है। और साथ ही एक्सेंचर ने अपना एक अप स्किलिंग प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है, learn vantage. The Department of Empowerment of Persons with Disabilities signed an MOU with which agency to improve support for individuals with speech and hearing disabilities? दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग ने बोलने और सुनने में विकलांग व्यक्तियों के समर्थन में सुधार के लिए किस एजेंसी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, Signable Communications. Department of Empowerment of Persons with Disabilities ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है साइनेबल कम्युनिकेशंस के साथ, ठीक है। तो ये उन सभी के लिए है जो भी इंडिविजुअल्स ऐसे हैं जो स्पीच एंड हियरिंग डिसेबिलिटी से जो है ग्रसित है, मतलब डिसेबल है, दिव्यांगजन है, सुनने में दिक्कत है या फिर बोलने में दिक्कत है। आपको बता डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट और Department of Empowerment of Persons with Disabilities, यानी कि सेम जो ऊपर वाली न्यूज़ है, हाँ, वही नीचे वाली न्यूज़ से मेल खाती है, तो एक साथ मैंने इसको कवर कर दिया है। इसने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है Electronic Sector Skill Council of India के साथ। The MOU aimed at equipping PWDs यानी कि persons with disabilities with the necessary skills for various job roles within the electronics sector. Which golfer has been selected for Bob Jones Award 2024? किस गोल्फर को बॉब जोन्स पुरस्कार 2024 के लिए चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है टाइगर वुड्स। देखिए जो टाइगर वुड्स है इनका नाम है एल्ड्रिक टोंट वुड्स, तो टाइगर बीच में लग जाता है ऐसे ही एल्ड्रिक टोंट टाइगर वुड्स। इन्हें बॉब जोन्स अवार्ड के लिए चुना गया है, जो गोल्फ के लिए इनकी स्पोर्ट्समैनशिप रही है, जो कमिटमेंट रहा है उसको देखते हुए। Bob Jones award highest honour है जो कि यूनाइटेड स्टेट्स गोल्फ एसोसिएशन द्वारा किसी भी पर्सन को दिया जाता है जो गोल्फ में जिसने काफ़ी अच्छा जो है प्रयास किया हो या फिर कमिटमेंट दिखाई हो। बॉबी जोन्स के रिस्पेक्ट में दिया जाता है। Tamas Sulyok has become the new president of which country? Tamas Sulyok किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? सही आंसर ऑप्शन सी है, माफ़ कीजिएगा, ऑप्शन इसका रहेगा हंगरी, ठीक है, माफ़ कीजिएगा इसमें ऑप्शन गलत हो गया, दिमाग में फिनलैंड ही चल रहा था। देखिए जो हंगरी की पार्लियामेंट है उसने constitutional court chief Tamas Sulyok इन्हें कंट्री का नेक्स्ट प्रेसिडेंट नियुक्त किया है, ठीक है। इनसे पहले जो प्रेसिडेंट थे कैटलिन प्रेसिडेंट थी कैटलिन नोवैक, इन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया है। अब देखिए जब मैं एक बार मैं पीपीटी पढ़ने के बाद तब रिकॉर्ड करता हूँ, पहले पढ़ता हूँ कि अच्छे से आपको डिलीवर कर सकूँ, पर उस वक्त जो है ये चीज़ें सामने नहीं आती, ऐसा कई टाइम हो भी गया है, जो पुराने छात्र उन्हें पता होगा, तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगा मैं। ऑप्शंस में यहाँ पर हंगरी मैं लिखना भूल गया, कोई नहीं, मैं PDF में सही कर दूंगा इसको, ठीक है। अच्छा, जो कैटलिन नोवाक जो थी, जो इनसे पहले प्रेसिडेंट रही, उन्हें हटा दिया गया प्रेसिडेंट पोस्ट से, ठीक है, क्योंकि जो एक व्यक्ति था जो कन्विक्ट था सेक्सुअल अब्यूज़ के लिए, चिल्ड्रन के सेक्सुअल अब्यूज़ के लिए, ठीक है, तो उसको जो पार्डन दी गई उसमें इन कैटलिन नोवाक का हाथ रहा, तो इसलिए जो है उन्हें अपना इस्तीफ़ा देना पड़ा, ठीक है। अच्छा, और देखिए यहाँ पर तो आ, सही लिखा है, हंगरी है, हंगरी कैपिटल बुडापेस्ट है, प्राइम मिनिस्टर विक्टर ऑर्बन है और करेंसी है फोरिंट, ठीक है। तो वो फिनलैंड माइंड में पता नहीं कहाँ से आ गया, जो फिनलैंड मैं लिखता चला गया यहाँ पर, माफ़ कीजिएगा। What age limit has been set for senior citizens to opt for postal ballots in the upcoming Lok Sabha and State Assembly elections? आगामी लोकसभा और राज्य विधानसभा चुनाव में वरिष्ठ नागरिकों के लिए डाक मतपत्र का विकल्प चुनने के लिए क्या आयु सीमा निर्धारित की गई है? सही आंसर ऑप्शन डी है 85 ईयर्स। देखिए जो upcoming Lok Sabha and state assembly elections हैं, इनके लिए जो सीनियर सिटीजन्स हैं, जो पिचासी साल या इससे ज़्यादा की उम्र के हैं, वही पोस्टल बैलेट्स का यूज़ कर पाएंगे। इससे पहले अब तक जो है 80 साल या उससे ऊपर के लोग कर पाते थे, तो अब गवर्नमेंट ने अमेंड किए हैं रूल को और 85 कर दी है एज लिमिट। तो यूनियन लॉ मिनिस्ट्री ने section twenty seven A E of conduct of elections rule 1961 को अमेंड किया है, कुछ चेंजेस किए हैं। जो सीनियर सिटीजन की डेफिनेशन है, जो पोस्टल बैलेट को यूज़ कर सकते हैं, वो चेंज की है। तो पहले 80 साल था, अब पिचासी साल से ऊपर कर दिया है। हाल ही में आपको आपने जाना भी होगा कि इलेक्शन कमिश्नर अरुण गोयल ने रिज़ाइन कर दिया है। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने इनका जो रेजिग्नेशन है उसको एक्सेप्ट भी कर लिया है। तो इस तरह से अब जो इलेक्शन कमीशन में केवल एक ही व्यक्ति है जो है chief election commissioner Rajiv Kumar. जो अरुण गोयल थे 2022 में नियुक्त किए गए थे इस पोस्ट पर। तो ऐसा कहा जा रहा है कि कुछ अनबन इनमें रही, ठीक है, इनके साथ जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है इसलिए किया है, हालांकि ये कंफर्म नहीं है क्योंकि इनका कार्यकाल अभी 2027 तक रहने वाला था।
Which company announced the inclusion of Indian bonds in the emerging market local currency government index? किस कंपनी ने उभरते बाजार स्थानीय मुद्रा सरकारी सूचकांक में भारतीय बॉन्ड को शामिल करने की घोषणा की है? सही आंसर ऑप्शन बी है ब्लूमबर्ग। देखिए जेपी मॉर्गन चेस ने कुछ टाइम पहले अनाउंस किया था, सेम अनाउंसमेंट ब्लूमबर्ग ने किया है। इन्होंने कहा है हम इंडियन बॉन्ड्स को जो Bloomberg emerging market local currency government government index है इसमें इंक्लूड करेंगे, जो भी इससे रिलेटेड इंटीजर्स है उनको उसमें भी इंक्लूड करेंगे इकतीस जनवरी दो हज़ार पच्चीस से। The inclusion of India fully accessible route bonds in the Bloomberg E M indices will happen in phased manner spread over a 10 month period. Inclusion, inclusion of domestic bonds to global indices will help bring in dollar inflows into India and ensure stable financing of the current account gap of the country. इसमें क्या है कि जो भी फॉरेनर्स गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो अब इस माध्यम से इन्वेस्ट कर पाएंगे। तो इससे क्या होगा, भारत में जो डॉलर वगैरह है, ठीक है, तो वो भारत में आएगा। अच्छा, ये भी आपको जानना चाहिए जो फुली एक्सेसिबल रूट है ये एक सेपरेट चैनल है जो आरबीआई द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है, जो नॉन रेजिडेंट इन्वेस्टमेंट है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में उनके लिए। तो एक अप्रैल 2020 को ये लॉन्च किया गया था, जो भी फॉरेनर्स जो जी सेक गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए। Which country has become the new member of the military alliance NATO? कौन सा देश सैन्य गठबंधन नाटो का नया सदस्य बन गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है स्वीडन। देखिए स्वीडन ऑफिशियली थर्टी सेकेंड मेंबर बन गया है नाटो का। जो भी पूरा प्रोसेस था एक्सेशन प्रोसेस उसको इसने पूर्व पूर्व पूर्ण पूर्ण कर लिया है, ठीक है, पूरा कर लिया है, माफ़ कीजिएगा। और इससे पहले हमने देखा था कि चार अप्रैल 2023 को फिनलैंड भी जो है इकतीसवां मेंबर बना था नाटो का। नाटो की अगर हम बात करते हैं यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसको इस्टेब्लिश किया गया था नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी, जिसे वॉशिंगटन ट्रीटी भी कहते हैं, जो कि चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को साइन की गई थी। तो ये कई बार पूछा जाता है कि किस ट्रीटी से के द्वारा ये इस्टेब्लिश हुआ था नाटो, तो सही आंसर होगा वॉशिंगटन ट्रीटी, ठीक है। तो सोवियत आर्मीज़ का जो है काफ़ी प्रभाव था सेंट्रल एंड ईस्टर्न यूरोप पर, तो उसी को काउंटरवेट करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी वर्ल्ड वॉर टू के बाद। इसका हेडक्वार्टर्स ब्रसेल्स बेल्जियम में, सेक्रेटरी जनरल नाटो के हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग। अच्छा, इसमें एक आर्टिकल फाइव कई बार चर्चा में रहता है। आर्टिकल फाइव ये कहता है कि नाटो में कोई भी एलाई है या फिर कोई भी कंट्री है जो नाटो की मेंबर है, यदि कोई अटैक उन पर होता है, कोई आर्म्ड अटैक होता है, तो बाकी की जो मेंबर्स हैं तो वो जो है मिलकर उसका सामना करेंगे, उनको इस तरह से लेंगे कि वो अटैक उन्हीं पर हुआ है, ठीक है। तो एक जो है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है साथी कंट्री को सेव करने से संबंधित। पहली बार नाटो ने जो है आर्टिकल फाइव को इन्वोक किया था, ये है 2001 में, ठीक है, सितंबर 11 अटैक जो हुआ था ओसामा बिन लादेन द्वारा, जिसमें World Trade Center, New York City और पेंटागन का जो कुछ हिस्सा है वॉशिंगटन डीसी, इसको उड़ा दिया गया था, ठीक है। तो उसके बाद फिर ये लॉन्च किया गया था नाटो द्वारा आर्टिकल फाइव। तो सब कंट्रीज़ ने यहाँ पर मिलकर फिर अपना ऑपरेशन शुरू किया।
Which country's Krystyna Pyszková won the seventy first Miss World title? किस देश की क्रिस्टीना पिस्कोवा ने इकहत्तरवां मिस वर्ल्ड खिताब जीता? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है चेक रिपब्लिक। आपको जानना चाहिए कि क्रिस्टीना पिस्कोवा जो कि चेक रिपब्लिक की हैं, इन्होंने सेवेंटी फर्स्ट मिस वर्ल्ड टाइटल जीता है। यहाँ पर सेवेंटी फर्स्ट एडिशन याद रखिएगा, ठीक है, यही एग्जाम में आपके पूछे जाने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं। चौबीस साल की हैं क्रिस्टीना और मुंबई में ये सेरेमनी हुई जहाँ पर इन्हें ताज पहनाया गया मिस वर्ल्ड का। ये दूसरी बार है जब किसी चेक रिपब्लिक कंटेस्टेंट ने ये टाइटल जीता है। आपको जानना चाहिए जो मिस वर्ल्ड कैरोलिना बिलावस्का हैं, जो अब तक मिस वर्ल्ड रही, ठीक है, सेवेंटीथ मिस वर्ल्ड जो रही पोलैंड की, इन्होंने इन्हें क्राउन पहनाया क्रिस्टीना को, क्योंकि अब उनकी सक्सेसर क्रिस्टीना बनी है। यास्मीना जेटोन ये लेबनान की हैं, ये फर्स्ट रनर अप रही हैं और भारत को रिप्रेजेंट किया सिनी सेट्टी ने और टॉप एट तक तो ये पहुंची लेकिन फाइनल फोर में जगह नहीं बना पाई। आपको जाना चाहिए जो मिस वर्ल्ड 2024 है ये 28 साल बाद भारत में हुआ है और जियो वर्ल्ड सेंटर मुंबई में हुआ। कीर्ति सैनोन, मानुषी चिल्लर, पूजा हेगड़े, हरभजन सिंह, रजत शर्मा, अमृता फडणवीस, विनीत जैन, जूलिया मोर्ले एंड जमील सहरी, ये सब जजेस थे इस कॉन्टेस्ट में और इस सेरेमनी को होस्ट किया गया करण जौहर एंड मेगन यंग के द्वारा। Who has been elected as Pakistan's fourteenth president for the second time? दूसरी बार पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है आसिफ अली जरदारी। देखिए आसिफ अली जरदारी ये दूसरी बार पाकिस्तान के प्रेसिडेंट बने हैं, तो इस बार ये फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं। आपको जानना चाहिए कि जरदारी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है इसके को चेयरपर्सन हैं, यही वही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिसने नवाज शरीफ की पाकिस्तान मुस्लिम लीग के साथ टाई अप किया है और नेशनल गवर्नमेंट बनाई है। जरदारी डॉक्टर आरिफ अलवी को रिप्लेस कर रहे हैं, जिनका five year term last year end हो चुका है।
जरदारी के बारे में आपको जानना चाहिए 2008 से 2013 के बीच में भी ये प्रेसिडेंट रह चुके हैं और फर्स्ट सिविलियन है जो कि प्रेसिडेंट के तौर पर दूसरी बार इलेक्ट हुए हैं। In which house of the Indian Parliament was Sudha Murty nominated as a member? Sudha Murty को भारतीय संसद के इस सदन में सदस्य के रूप में नामित किया गया। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा राज्यसभा। देखिए राज्यसभा में नॉमिनेट किया गया है सुधा मूर्ति को, जो कि फिलेंथ्रोपिस्ट है और फॉर्मर इन्फोसिस फाउंडेशन चेयरपर्सन भी हैं। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू द्वारा नॉमिनेट किया गया है। ये ट्वेल्थ नॉमिनेटेड मेंबर है अपर हाउस ऑफ पार्लियामेंट यानी कि राज्यसभा है। बाकी अगर हम ग्यारह एम पीज़ को देखें जो राज्यसभा में है तो राम शकल हैं और राकेश सिन्हा है, सोनल मान सिंह हैं, रंजन गोगोई हैं, महेश जेठमलानी हैं, इलैया राजा हैं और वीरेंद्र हेगड़े हैं, पीटी उषा हैं, गुलाम अली हैं, वी विजयेंद्र प्रसाद हैं और सतनाम सिंह संधू हैं। ठीक है, नाम याद नहीं करने, मैंने आपको एक बार बता दिया है, आपकी एक बार आंखों के सामने से निकल जाएंगे तो आपको थोड़ा आइडिया रहेगा ये कौन कौन है। अच्छा, आपको जानना चाहिए जो आर्टिकल 83 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, इसमें कहा गया है कि राज्यसभा में जो टू टू फोर्टी फाइव मेंबर्स होंगे इनमें से जो है बारह मेंबर्स प्रेसिडेंट द्वारा नॉमिनेट किए जाएंगे गवर्नमेंट की रिकमेंडेशन पर। ठीक है, और ये जो भी मेंबर्स होंगे इनको स्पेशल नॉलेज या फिर प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए लिटरेचर में, साइंस में, आर्ट में या फिर सोशल सर्विस में। तो जो सुधा मूर्ति हैं ये ऑथर भी हैं यानी कि लिटरेचर एंड फिलेंथ्रोपिस्ट भी यानी कि सोशल सर्विस। ठीक है, अच्छा कोई भी नॉमिनेटेड मेंबर ये आपको जानना चाहिए, जैसे पीसीएस टाइप के एग्जाम होते हैं उनमें पूछ लेते हैं, कोई भी नॉमिनेटेड मेंबर है वो छः छः महीने के अंदर अंदर किसी पार्टी को भी ज्वाइन कर सकता है। अब मान लीजिए सुधा मूर्ति हैं, ठीक है, तो इनके पास ये है कि अगले छः महीनों के अंदर ये किसी पार्टी को भी ज्वाइन कर सकती हैं। In the World Bank's Women Business and Law Index, India is ranked at which position among 190 countries? विश्व बैंक के महिला व्यवसाय और कानून सूचकांक में भारत 190 देशों में से किस स्थान पर है? सही आंसर ऑप्शन बी है 113। देखिए इंडिया की जो रैंक है आउट ऑफ 190 कंट्रीज ये 113 है यानी कि 113 है World Bank's Women Business and Law Index में। तो हाल ही में दसवां एडिशन इस रिपोर्ट का जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि जो राइट्स, लीगल राइट्स पुरुषों को दिए गए हैं उसका 60% जो है राइट्स जो हैं भारतीय महिलाएं एंजॉय करती हैं यानी कि उनके पास है। ठीक है, जबकि ग्लोबल एवरेज क्या है 64.2% और भारत ग्लोबल एवरेज से थोड़ा कम है।
टेन इंडिकेटर्स हैं इसमें, safety, mobility, work place, pay, marriage, parenthood, child care, entrepreneurship, assets and pension. और आपको जानना चाहिए कि ग्लोबली अगर हम बात करें, कोई भी कंट्री इस इंडेक्स में फुल स्कोर नहीं प्राप्त कर सक, कर सकी है, यानी कि महिलाएं और पुरुष किसी भी कंट्री में इक्वल राइट्स एंजॉय नहीं कर रहे हैं, महिलाओं के पास कम राइट्स हैं। अच्छा, इसमें यह भी बताया गया है कि अगर हम organisation for economic cooperation and development OECD high income economies की बात करें तो 11 कंट्रीज ऐसी हैं जिन्होंने 90 या इससे अबव स्कोर किया है और में लीड कर रहा है इटली, उसके बाद न्यूजीलैंड, फिर Portugal. Which Indian film maker recently won the India UK Achievers Honours? हाल ही में किस भारतीय फिल्म निर्माता ने इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर्स जीता? सही आंसर ऑप्शन ए है जोया अख्तर। देखिए, film maker Zoya Akhtar and British Indian chef Asma Khan, ये उन व्यक्तियों में से रहे, उन पर्सन्स में से रहे जिन्हें इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर्स दिया गया है लंदन में। तो ये जो अवार्ड है ये उन इंडियन स्टूडेंट्स या फिर एलुमनाई की अचीवमेंट्स को रिकॉग्नाइज करता है जिन्होंने international programme of study pursue की हो। ये इनिशिएटिव है National Indian Students and Alumni Union UK के द्वारा in partnership with British Council in India and the UK Government's Department of Business and Trade. Last year इसको लॉन्च किया गया था, इस ऑनर्स को। Who was presented with the I double A Golden Compass Award? I double A Golden Compass पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है श्रीनिवासन स्वामी। देखिए, आर के स्वामी लिमिटेड के chairman and managing director Srinivasan Swamy, इन्हें international advertising association golden compass award दिया गया है। किस मौके पर? Forty fifth I double A world congress जो कि पिनांग मलेशिया में हुई है। Golden Compass Award is given to individuals who contributed in the field of marketing, advertising and media enterprises. Srinivasan Swamy ये फर्स्ट इंडियन है जिन्हें ये अवार्ड प्राप्त हुआ। Which bank has appointed Brajesh Kumar Singh as its executive director for a period of three years? किस बैंक के किस बैंक ने ब्रजेश कुमार सिंह को तीन साल की अवधि के लिए अपना कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया है? सही answer option B Indian Bank. देखिए, इंडियन बैंक ने ब्रजेश कुमार सिंह को अपना एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट किया है तीन साल के पीरियड के लिए। इंडियन बैंक की बात करते हैं, M D and C O Shantilal Jain है, हेडक्वार्टर्स चेन्नई तमिलनाडु में है, टैगलाइन है योर ओन बैंक। साथ ही आपको जाना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बी के दिवाकर इनकी अपॉइंटमेंट भी अप्रूव कर दी है सी एस बी बैंक में whole time director executive director के तौर पर तीन साल के लिए। साथ ही आपको जाना चाहिए आरबीआई ने एस रविंद्रन इनकी अपॉइंटमेंट भी अप्रूव कर दी है as a part time chairman of Tuticorin based Tamil Nadu Mercantile Bank.
आपको जानना चाहिए फिसर्व, इन्होंने मुरली नायर को general manager of India and South Asia नियुक्त किया है। Who heads the expert committee formed by the Government of India to make recommendations on uniform know your customer norms? एक समान नो योर कस्टमर मानदंडों पर सिफारिशें करने के लिए भारत सरकार द्वारा गठित गठित विशेषज्ञ समिति का प्रमुख कौन है? सही आंसर ऑप्शन सी है टी वी सोमनाथन। देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई है जिसकी अध्यक्षता फाइनेंस सेक्रेटरी टी वी सोमनाथन कर रहे हैं और uniform know your customer norm से संबंधित ही अपनी रिकमेंडेशन देगा। फिलहाल क्या है, भारत में सेपरेट के वाई सी यानी कि नो योर कस्टमर जो है डेटा देना पड़ता है अलग अलग फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स के लिए, जैसे कि बैंक अकाउंट खोलने के लिए, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करने के लिए, लाइफ इंश्योरेंस बाय करने के लिए, ठीक है, या फिर किसी सेविंग फंड्स में, रिटायरमेंट सेविंग फंड्स में इन, इन्वेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो बार बार जो है के वाई सी देना पड़ता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसको देखते हुए सेंट्रल के वाई सी रिकॉर्ड्स रजिस्ट्री भी लॉन्च की थी 2016 में, लेकिन ये कैपिटल मार्केट तक ही सीमित है। तो इससे संबंधित रिकमेंडेशन देगी ये committee. As per the state of India's Digital Economy 2024 report, what is India's rank among the largest digitized countries in the world? Bharat की डिजिटल अर्थव्यवस्था की स्थिति 2024 रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के सबसे बड़े डिजिटीकृत देशों में भारत का स्थान क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी है थर्ड। देखिए India third largest digitise country है पूरे वर्ल्ड में, ऐसा कहा गया है state of India digital economy 2024 जिसे पब्लिश किया गया है Indian Council for Research on International Economic Relation के द्वारा। यूएस इसमें पहली पोजीशन पर है जिसका स्कोर 65 है, चाइना सेकंड नंबर पर है जिसका स्कोर 62 है, भारत तीसरे नंबर पर 39 स्कोर के साथ, 29 स्कोर के साथ यूके चौथे पर, पांचवें पर जर्मनी 24 स्कोर और साउथ कोरिया 22। ये रैंकिंग फाइव पिलर्स पर बेस्ड है, connect, harness, innovate, protect and sustain, ठीक है। अच्छा, इसमें थ्री टीयर्स भी हैं, pillars, sub pillars and indicators. Which state launched India's first state owned OTT platform C Space? किस राज्य ने भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला OTT platform C Space launch किया? सही आंसर ऑप्शन ए है केरल। देखिए केरला के जो चीफ मिनिस्टर हैं पिनाराई विजयन, इन्होंने इंडिया का first state owned OTT platform C Space launch किया है तिरुवनंतपुरम में और इसको मैनेज किया जाएगा Kerala state film development corporation के द्वारा। तो जो भी राज्य की अवार्ड विनिंग फिल्म्स वगैरह हैं वो इसमें दिखाई जाएंगी ओटीटी प्लेटफॉर्म में। अदर स्टेट्स या फिर यूटीज की न्यूज़ देख लेते हैं। दिल्ली फाइनेंस मिनिस्टर आतिशी मार्लिना, इन्होंने अनाउंस किया है कि मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना हम चला रहे हैं जिसमें 18 साल से ऊपर की जो वुमेन है उनको एक हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा 2024-25 में से। चीफ मिनिस्टर भगवंत भगवंत मान ने कहा है कि पंजाब का जो first institute of liver and biliary sciences है ये मोहाली में ओपन होगा।
Which team won 2023-24 Santosh Trophy title? 2023-24 Santosh trophy का खिताब किस टीम ने जीता? सही आंसर ऑप्शन सी है सर्विसेज। देखिए 2023-24 संतोष ट्रॉफी ये सेवेंटी सेवन्थ एडिशन रहा है संतोष ट्रॉफी का, जो कि सीनियर मेंस फुटबॉल कंपटीशन है, है ना। और इसमें जो टीम्स हैं वो अपने अपने स्टेट्स या यूनियन टेरिटरीज या फिर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस को रिप्रेजेंट करते हैं। आपको बता दें final golden jubilee stadium Yupia Arunachal Pradesh में खेला गया, जहां पर सर्विसेज ने गोवा को हराकर संतोष ट्रॉफी जीती है सातवीं बार। Which university top the Khelo India University Games 2024 medal table with 32 gold medals? Khelo India University Games 2024 की पदक तालिका में 32 स्वर्ण पदकों के साथ कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहा? सही आंसर ऑप्शन सी है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। आपको जाना चाहिए खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 जो कि सात नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में हुआ है, नॉर्थ ईस्ट में हुआ है। यहाँ चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने अपना जो है पहला Khelo India University Games title जीता है, यानी सबसे ज़्यादा मेडल्स इसने जीते हैं। गोल्ड मेडल्स की अगर हम बात करें 32 गोल्ड मेडल्स जीते और 18 सिल्वर है, 21 ब्रॉन्ज है, टोटल 71 मेडल्स जीते हैं। तो इस जिस भी टीम के पास ज़्यादा गोल्ड मेडल होते हैं उसे ही टीम टाइटल मिलता है। लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी दूसरे नंबर पर रही, वहीं अमृतसर की गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी तीसरे नंबर पर रही है। स्विमर प्रत्याशा रे उत्कल यूनिवर्सिटी से, इन्होंने चार गोल्ड मेडल जीते, ये मोस्ट सक्सेसफुल फीमेल एथलीट रही। वहीं most successful male athlete Jain university के जेवियर माइकल डिसूजा रहे हैं, चार गोल्ड के साथ। Who won Saudi Arabian Grand Prix 2024? Saudi Arab Grand Prix 2024 किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा मैक्स वर्स्टेपन। देखिए Belgian and Dutch racing driver Max Verstappen जो कि रेड बुल के लिए ड्राइव करते हैं, इन्होंने सऊदी अरेबियन ग्रां प्री 2024 जीता है। ये इनका हंड्रेड पोडियम फिनिश रहा है 187 रेसेस में, और इससे पहले बहरीन ग्रां प्री 2024 भी जीत चुके हैं। Who won singles title at 2024 Mexican Open? 2024 Mexican Open में एकल खिताब किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है एलेक्स डी मिनोर। देखिए 2024 मैक्सिकन ओपन ये थर्टी फर्स्ट एडिशन था मेंस मैक्सिकन ओपन का, मेंस का ही ये टूर्नामेंट होता है। और सिंगल्स टाइटल ऑस्ट्रेलिया के एलेक्स डी मिनोर ने जीता, इन्होंने नॉर्वे के कैस्पर रूड को हराया है। वहीं डबल्स टाइटल मोनाको के होगो नाइस और पोलैंड के जैन जेलेंस्की ने जीता है। Who won CCI Snooker Classic by defeating Kamal Chawla in the final? Final में कमल चावला को हराकर सीसीआई स्नूकर क्लासिक किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा पंकज आडवाणी। देखिए जो पंकज आडवाणी है इनका नाम तो आप सभी जानते ही होंगे, इन्होंने अपना सीसीआई स्नूकर क्लासिक का टाइटल रिटेन रखा है क्योंकि इन्होंने कमल चावला को हरा दिया है फाइनल में आठ तीन से मुंबई में।
अगर हम बात करें पंकज अर्जुन आडवाणी की, इन्हें प्रिंस ऑफ पुणे का निकनेम भी दिया गया है, ये याद रखिएगा। Indian billiards and professional snooker player हैं। 27 time international billiards and snooker federation world champion ये रह चुके हैं। और अगर आप देखें तो हर तरह का अवार्ड इन्होंने जीता है। अर्जुन अवार्ड 2004 में, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न 2006 में, पद्मश्री 2009 में और पद्म भूषण 2018 में। Which pair won French Open 2024 in the men's doubles category? पुरुष युगल वर्ग में किस जोड़ी ने फ्रेंच ओपन 2024 जीता? सही आंसर ऑप्शन डी है सात्विक साईराज रांकी रेड्डी एंड चिराग शेट्टी। देखिए भारतीय बैडमिंटन जोड़ी सात्विक साईराज रांकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, इन्होंने इस बार 2024 का अपना पहला टाइटल जीत लिया है, फ्रेंच ओपन जीता है। ठीक है, फ्रेंच ओपन टेनिस में भी होता है और टेबल टेनिस में भी होता है, याद रखेंगे। इन्होंने चाइनीज ताइपे जोड़ी ली जे हुई एंड यांग पोहू सुआन को हराया है। केवल 36 मिनट में ही ये खेल खत्म यहाँ पर हो गया। और आपको बता दें मेन सिंगल्स चाइना के सी यूकी ने जीता, विमेन सिंगल्स साउथ कोरिया की एन से योंग ने जीता, विमेंस डबल्स चाइना के जैन जिंगचेन और जिया सिफान ने जीता, मिक्स डबल्स चाइना के फैंग जांग से और हुआंग डोंगपिंग ने जीता है। आपको जानना चाहिए जो वर्ल्ड चैंपियनशिप ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हैं बी साई प्रणीत, इन्होंने भी अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है इंटरनेशनल बैडमिंटन से, भारतीय प्लेयर रहे हैं। Who has become the first fast bowler in the world cricket history to take 700 wickets in test matches? Test मैचों में 700 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा जेम्स एंडरसन। देखिए जेम्स एंडरसन इंग्लैंड के बॉलर हैं, आप सभी जानते हैं। ये थर्ड बॉलर बन गए हैं वर्ल्ड क्रिकेट हिस्ट्री में जिन्होंने 700 विकेट लिए हैं टेस्ट मैच में, और फर्स्ट फास्ट बॉलर बन गए हैं जिन्होंने 700 विकेट लिए हैं। ठीक है, तो ओवरऑल थर्ड बने हैं 700 विकेट लेने वाले। और फास्ट बॉलर की बात करें तो पहले फास्ट बॉलर बने हैं 187 गेम्स में। ठीक है, तो इंग्लैंड के साथ जो सीरीज चल रही थी उसका जो फिफ्थ टेस्ट मैच था धर्मशाला में, वहाँ पर जब इन्होंने कुलदीप यादव का आउट किया तब ये अचीवमेंट इन्होंने प्राप्त की। अब इनसे आगे केवल मुथैया मुरलीधरन है 800 विकेट श्रीलंका के और शेन वॉर्न 708 विकेट ऑस्ट्रेलिया के। एक और रिकॉर्ड हम जानेंगे, इंडियन स्पिनर रविचंद्रन अश्विन, ये फर्स्ट इंडियन बॉलर बन गए हैं जिन्होंने 36 बार 5 विकेट लिए हैं टेस्ट क्रिकेट में। ठीक है, तो इंग्लैंड के खिलाफ जो धर्मशाला मैच हुआ वहीं पर इन्होंने अचीवमेंट हासिल की है और ये इनका सौवा टेस्ट भी था, ये भी आप याद रखेंगे। और अनिल कुंबले का रिकॉर्ड था 35 5 विकेट हॉल्स का टेस्ट में भारत के लिए, वो रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा है। अब केवल मुथैया मुरलीधरन और शेन वॉर्न ही अश्विन से आगे है। साथ ही अश्विन ने एक और रिकॉर्ड बना है अपने सौवें टेस्ट में, इन्होंने बेस्ट फिगर बॉलिंग फिगर अपना प्राप्त किया है। इन्होंने 9 विकेट्स लिए अपने सौवें टेस्ट में। वहीं मुरलीधरन ने 9 विकेट तो लिए थे लेकिन 141 रन दिए थे। वहीं अश्विन ने 9 विकेट लिए हैं और 128 रन ही दिए हैं अपने सौवें टेस्ट में।
आपको जाना चाहिए भारत ने इंग्लैंड को हरा दिया है इस पाँच मैच की टेस्ट सीरीज़ में और इस टेस्ट सीरीज़ का नाम रहा Anthony de Mello trophy 2024। Yashasvi Jaiswal player of the series बने, Kuldeep Yadav player of the match बने फिफ्थ टेस्ट मैच में। आपको जाना चाहिए union minister for youth affairs and sports Anurag Singh Thakur ने अनाउंस किया है कि जो भी खेलो इंडिया गेम्स, चाहे वो यूथ, यूनिवर्सिटी, पैरा या फिर विंटर गेम्स हो, इनके जो मेडल विनर्स हैं वो गवर्नमेंट जॉब्स के लिए एलिजिबल रहेंगे। Who recently assumed the charge of chairman of National Commission for Scheduled Caste NCSC? हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष का पदभार किसने ग्रहण किया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है किशोर मकवाना। आपको जाना चाहिए किशोर मकवाना ये National Commission for Scheduled Caste NCSC के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं और विजय सांपला को ये इस पोस्ट पर सक्सीड कर रहे हैं। साथ ही लवकुश कुमार को National Commission for Scheduled Caste का मेंबर बनाया गया है। आपको जाना चाहिए National Commission for Scheduled Caste ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और Ministry of Social Justice and Empowerment Government of India के ज्यूरिडिक्शन के तहत आती है। आर्टिकल 338 ये National Commission for Scheduled Caste से संबंधित है और आर्टिकल 338 ए ये National Commission for Scheduled Tribe से संबंधित है। आपको बता दें पहली National Commission for Scheduled Caste ये 2004 में कॉन्स्टिट्यूट की गई थी। सूरज भान पहले चेयरमैन रहे। The Prime Minister Narendra Modi launched the Mahtari Vandana Yojana in which state? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में महतारी वंदना योजना शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है छत्तीसगढ़। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने महतारी वंदना योजना लॉन्च की है हाल ही में और इस स्कीम के तहत जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है उसको भी डिस्पर्स्ड किया है। तो ये स्कीम लॉन्च की गई छत्तीसगढ़ में और जो भी एलिजिबल मैरिड वीमेन है राज्य की छत्तीसगढ़ की, उन्हें डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के माध्यम से एक हज़ार रुपये पर मंथ की फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की जाएगी। तो जो भी एलिजिबल मैरिड वुमेन है और जिनकी एज 21 साल से ज़्यादा की है एज ऑफ जनवरी फर्स्ट 2024, उनको इस स्कीम का फ़ायदा मिलेगा और विडोज़, डाइवोर्स्ड या फिर डेजर्टेड वुमेन वो भी इस स्कीम के लिए एलिजिबल है। Who inaugurated India's first elevated eight lane expressway? Bharat के पहले एलिवेटेड एट लेन एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किसने किया? सही आंसर ऑप्शन सी है नरेंद्र मोदी। देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने द्वारका एक्सप्रेसवे जो कि गुरुग्राम हरियाणा में है, यहाँ पर इसका हरियाणा सेक्शन को इनोग्रेट किया है। द्वारका एक्सप्रेस का जो हरियाणा सेक्शन है उसको इनोग्रेट किया है गुरुग्राम हरियाणा में। तो ये eight lane high speed expressway है और इंडिया का फर्स्ट एलिवेटेड हाईवे भी है। जो भी दिल्ली और गुरुग्राम के बीच में काफ़ी ट्रैफिक रहता है उसको थोड़ा ईज करेगा नेशनल हाईवे 48 पर। आपको बता दें, जैसे कि मैंने आपको बताया कि द्वारका एक्सप्रेसवे इंडिया का first elevated eight lane access control urban expressway है और जो ये एलिवेटेड रोड है ये 9 kilometre long and 34 metre wide है। जो टोटल लेंथ है द्वारका एक्सप्रेसवे की ये 29 किलोमीटर है, जिसमें से 18.9 किलोमीटर हरियाणा में आता है और 10.1 किलोमीटर दिल्ली में आता है।
साथ ही आपको जानना चाहिए मैसूर कर्नाटक में Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari ने 22 नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट्स की आधारशिला रखी है, कुछ को इनोग्रेट भी किया है। दो सौ अड़सठ किलोमीटर टोटल इनकी लेंथ है। What was the name of the flight test conducted by DRDO for Agni 5 with MIRV technology? MIRV technology युक्त अग्नि 5 के उड़ान परीक्षण को क्या नाम दिया गया? सही आंसर ऑप्शन सी है मिशन दिव्यास्त्र। देखिए Defence Research and Development Organisation यानी कि डीआरडीओ ने सक्सेसफुली जो अग्नि 5 मिसाइल है और multiple independently targetable re entry vehicle technology के साथ इसका फर्स्ट सक्सेसफुल फ्लाइट टेस्ट किया है। इस फ्लाइट टेस्ट को नाम दिया गया है मिशन दिव्यास्त्र। ठीक है, और कहाँ से इसको लॉन्च किया गया? Doctor A P J Abdul Kalam island Orissa से। जो ये एम आई आर वी आप टर्म सुन रहे हैं, इसका मतलब है मिसाइल की एबिलिटी जिसके तहत ये मल्टीपल वारहेड्स को सिंगल शॉट में या फिर सिंगल मिसाइल में ले जा सकता है। ठीक है, तो इस तरह की जो टेक्नोलॉजी है वो भी US, Russia, China, UK, France जैसे देशों के पास है, अब भारत के पास भी आ गई है। अग्नि फाइव जो है न्यूक्लियर वारहेड्स को जो है कैरी कर सकता है और टारगेट कर सकता है, टारगेट को हिट कर सकता है 5000 किलोमीटर या इससे ज़्यादा की रेंज तक। और three stage solid fuel engine को ये यूज़ करता है। अग्नि वन से लेकर फोर तक की जो मिसाइल है उनकी रेंज 700 किलोमीटर से 3500 किलोमीटर तक की है। ऑलरेडी ये डिप्लॉय हो चुकी है। आपको जानना चाहिए हाल ही में soft shipyard private limited Bharuch Gujarat ने 25 टन बोलार्ड पुलटग बलजीत को लॉन्च किया है। Who won the best actor award at the Academy Awards 2024 यानी कि ऑस्कर्स? अकादमी पुरस्कार 2024 ऑस्कर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन भी है सिलियन मर्फी। देखिए आपको जानना चाहिए कि जो नाइन्टी सिक्स्थ एकेडमी अवार्ड्स यानी कि जिन्हें हम ऑस्कर कहते हैं, ये सेरेमनी हाल ही में लॉस एंजलिस में हुई है और इसको प्रेजेंट किया गया Academy of Motion Picture Arts and Sciences के द्वारा। ओपेनहाइमर इसमें बेस्ट पिक्चर का अवार्ड जीती है और ओपेनहाइमर को सबसे ज़्यादा अवार्ड्स मिले हैं, टोटल सेवन अवार्ड्स। ठीक है, और कौन कौन से मिले हैं ओपेनहाइमर को देखिएगा। क्रिस्टोफर नोलन ये best director, Cillian Murphy best actor, Robert Downey Junior best supporting actor और best cinematography, best original score and best film editing भी इस मूवी को ही मिले हैं। एमा स्टोन की बात करें तो पुअर थिंग्स के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है। Da'Vine Joy Randolph best supporting actress for the Holdovers.
Hayao Miyazaki and Toshio Suzuki की जो the boy and the heron है, इसको बेस्ट एनिमेटेड फीचर फिल्म दिया गया है। जोनाथन ग्लेजर्स की द जोन ऑफ इंटरेस्ट, इसको Oscar for best international feature film दिया गया है। ट्वेंटी डेज इन मारियोपोल, इसे बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड दिया गया है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि Billie Eilish and Finneas O'Connell, इन्होंने ऑस्कर जीता है for best original song, song है what was I made for Barbie से। और जीन हर्सोल्ट ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड दिया गया है मिशेल सेटर को। Who was recently honoured with the Miss World Humanitarian Award? हाल ही में मिस वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है नीता अंबानी। देखिए रिलायंस फाउंडेशन की जो फाउंडर एंड चेयरवुमन है नीता मुकेश अंबानी, इन्हें मिस वर्ल्ड फाउंडेशन द्वारा ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड दिया गया है इनकी सोशल सर्विस एंड चैरिटी को देखते हुए। अच्छा, आपको भी जानना चाहिए कि 28 साल बाद भारत ने होस्ट किया है ये सेवेंटी फर्स्ट मिस वर्ल्ड 2024। इससे पहले भारत ने उन्नीस सौ छियानवे में बेंगलुरु में इसे होस्ट किया था। Which Indian naval ship participated in the exercise Cutlass Express 24 CE 24 held at Port Victoria, Seychelles? किस भारतीय नौसेना जहाज ने पोर्ट विक्टोरिया सेशल्स में आयोजित अभ्यास कटलेस एक्सप्रेस 24 में भाग लिया? सही आंसर ऑप्शन ए है आईएनएस तीर। देखिए आईएनएस तीर जो कि एक शिप है हमारी फर्स्ट ट्रेनिंग स्क्वाड्रन की, इसने एक्सरसाइज कटलेट कटलेस एक्सप्रेस 24 में पार्टिसिपेट किया है जो कि पोर्ट विक्टोरिया सेशल्स में हुई है। 2019 से ही इंडियन नेवी इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर रही है। और as part of the Cutlass Express, the Indian Navy actively engaged with participants from 16 friendly foreign countries. National Payments Corporation of India International Payments has collaborated with which Nepal-based payment network for cross-border UPI transaction? National Payments Corporation of India International Payments ने सीमा पार यूपीआई लेन देन के लिए नेपाल स्थित किस भुगतान नेटवर्क के साथ सहयोग किया? सही आंसर ऑप्शन डी है फोन पे पेमेंट सर्विस। देखिए एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स यानी कि एनआईपीएल जो कि इंटरनेशनल आर्म है National Payments Corporation of India की, इन्होंने हाल ही में एक एग्रीमेंट साइन किया है Nepal based payment network PhonePe payment service के साथ। किस लिए? क्रॉस बॉर्डर यूपीआई ट्रांजैक्शंस के लिए इंडिया और नेपाल के बीच में। The arrangement will facilitate QR code based person to merchant UPI transactions between the two countries. In the first phase, Indian consumer will be able to make instant, secure and convenient UPI payments across various business stores in Nepal to merchants on the PhonePe network. What is the capacity of India's fastest and indigenously developed IP MPLS यानी कि मल्टी प्रोटोकॉल लेवल स्विचिंग राउटर? भारत के सबसे तेज और स्वदेशी रूप से विकसित IP MPLS multi protocol level switching router की क्षमता कितनी है? सही आंसर ऑप्शन डी है 2.4 टीबीपीएस।
टीबीपीएस है ना, टीडीपीएस नहीं, टीबीपीएस। देखिए Union Minister for Communications, Electronics and Information Technology and Railways Ashwini Vaishnaw, इन्होंने इंडिया का fastest and indigenously developed I P M P L S यानी कि multi protocol level switching router Bengaluru में लॉन्च किया है। इस राउटर की जो कैपेसिटी है वो 2.4 टी बी पी एस है। टी बी पी एस यानी कि terabyte per second data transmitter, transmission का ये रेट होता है। पूछा जाता है एग्जाम में कंप्यूटर के सेक्शन में। और it is equivalent to 1000 gigabytes और 1 लाख करोड़ बाइट्स पर सेकेंड। ये राउटर डेवलप किया गया है department of telecom, C dot और निवेटी के साथ मिलकर। एम पी एल एस एक राउटिंग टेक्निक है जो कि टेलीकम्युनिकेशंस नेटवर्क में यूज़ की जाती है, जिसके तहत जो डेटा को है उसको वन नोड से दूसरे नोड में जो है सेंड किया जाता है। The data transfer is held based on labels rather than network addresses. Its main function is to speed up network connections by sending packets along predetermined network paths. अच्छा, बेंगलुरु से ही संबंधित आप एक और न्यूज़ देख लीजिएगा कि Bengaluru metro rail corporation limited BMRCL, इन्होंने जो 6 ट्रेन कोचेस जो है उनका फर्स्ट सेट इन्होंने रिसीव किया है। ये जो कोचेस हैं ये communication based train control system का हिस्सा है, ठीक है, जो कि येलो लाइन बन रही है बेंगलुरु मेट्रो रेल की, ठीक है, उसके लिए इनको मंगाया गया है। 18.8 किलोमीटर लॉन्ग ये लाइन है, येलो लाइन आरवी रोड को बोमासांद्रा से कनेक्ट करती है और पहली बार जो है ड्राइवरलेस ट्रेन यहाँ पर चलेगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ किया जाएगा ट्रैक्स को मॉनिटर करने के लिए इस नई लाइन पर, ठीक है, सेफ्टी ऑपरेशंस के लिए। E I L, A I algorithm can analyze data from sensors to detect anomalies such as cracks, wear and tear or either irregularities along the track. Who has been elected as the new president of the Paralympic Committee of India? भारतीय पैरालंपिक समिति के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है देवेंद्र जजारिया। देखिए देवेंद्र जजारिया इन्हें नया प्रेसिडेंट बनाया गया है पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया का, पीसीआई का। आपको बता दें इनका होम टाउन है चूरू, राजस्थान, और यहाँ से ये भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर लोकसभा का इलेक्शन भी लड़ रहे हैं। What does AGSC stand for in the context of the Indian Army's initiative? भारतीय सेना की पहल के संदर्भ में AGSC का क्या तात्पर्य है? सही आंसर ऑप्शन बी है आर्मी गर्ल्स स्पोर्ट्स कंपनीज। देखिए इंडियन आर्मी दो आर्मी गर्ल्स स्पोर्ट्स कंपनीज को रेस कर रही है फेस्ट मैनर में। तो पहली जो कंपनी है वो आर्मी मार्कमैनशिप यूनिट मो मध्य प्रदेश में होगी, दूसरी होगी आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट पुणे में। AGSC will be fully functional with effect from April 2024। और ये जो यंग गर्ल्स हैं, ठीक है, उनको shooting, archery, athletics, boxing and weight lifting में इनको ट्रेनिंग दी जाएगी। साथ ही आपको जानना चाहिए एक all women maritime surveillance mission launch किया गया है अंडमान एंड निकोबार कमांड द्वारा, जो आई एन एस 318 है, इसकी फोर्टीन्थ एनिवर्सरी के मौके पर। तो आई एन एस उत, उत, उत्क्रोश में जो है लेफ्टिनेंट कमांडर शुभांगी स्वरूप, दिव्या शर्मा और वैशाली मिश्रा रही हैं। तो I N A S three eighteen ये एक एलिट नवल एयर स्क्वाड्रन है अंडमान एंड निकोबार कमांड में उन्नीस सौ चौरासी से ही। What is the theme of the fifth Jal Shakti Abhiyan catch the rain campaign? पांचवें जल शक्ति अभियान कैच the rain अभियान का विषय क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है नारी शक्ति से जल शक्ति। देखिए यूनियन मिनिस्टर फॉर जल शक्ति गजेंद्र सिंह शेखावत, इन्होंने जल शक्ति अभियान कैच the rain campaign का फिफ्थ एडिशन लॉन्च किया है न्यू दिल्ली में। इस कैंपेन का थीम है नारी शक्ति से जल शक्ति। आपको जानना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने जल शक्ति अभियान 2019 में लॉन्च किया था, काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट है, पूछा गया एग्जाम में एक दो बार। Which company set to manufacture fuel for Formula One racing in India? कौन सी कंपनी भारत में फार्मूला वन रेसिंग के लिए ईंधन का निर्माण करेगी? सही आंसर ऑप्शन डी है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। देखिए इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन जो है जल्द ही फार्मूला वन कार्स के लिए फ्यूल प्रोडक्शन करने वाली है आने वाले तीन महीनों में। इस तरह से इंडियन ऑयल कंपनीज भी अब एफ वन चैंपियनशिप में अपनी एंट्री मार रही हैं। तो जो फ्यूल है वो एफ वन कार्स के लिए प्रोड्यूस किया जाएगा पैरादीप रिफाइनरी उड़ीसा में, और ये अनाउंसमेंट किया है आई ओ सी एल के जो चेयरमैन हैं श्रीकांत माधव वैद्य ने। आपको जानना चाहिए कि यूनियन मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी इन्होंने fifth O N G C para games को इनोग्रेट किया है त्यागराज स्टेडियम न्यू दिल्ली में। Which company launch the methane sat satellite into orbit? किस कंपनी ने मीथेन सेट उपग्रह को कक्षा में प्रक्षेपित किया? सही आंसर ऑप्शन सी है स्पेस एक्स। देखिए जो मीथेन सेट है ये एक ऐसी सैटेलाइट है जो कि ग्लोबल स्केल पर मीथेन का जो एमिशन है उसको मेजर करेगी, ट्रैक करेगी। इसे हाल ही में स्पेस एक्स का जो फाल्कन नाइन रॉकेट है यहाँ से लॉन्च किया गया है कैलिफोर्निया से, और एक इन्वायरमेंटल डिफेंस फंड नाम की US based non profit environmental advocacy advocacy group है, इनके द्वारा इसे बनाया गया है। और इसमें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और स्मिथसोनियन एस्ट्रोफिजिकल ऑब्जर्वेटरी और न्यूजीलैंड स्पेस एजेंसी भी शामिल है। मीथेन इनविजिबल लेकिन काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रीन हाउस गैस है और सेकंड लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है ग्लोबल वार्मिंग कार्बन डाइऑक्साइड के बाद। और अगर हम पिछले 20 सालों में देखें तो मीथेन जो है ये 18 टाइम्स मोर पोटेंट है अगर हम वार्मिंग की बात करें और इसको कंपेयर करें कार्बन डाइऑक्साइड से। When did India sign the Trade and Economic Partnership Agreement with the European Free Trade Association E P E F T A? Bharat ने यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ के साथ व्यापार और आर्थिक साझेदारी समझौते पर कब हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है टेंथ MARCH 2024। देखिए डेट काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि काफ़ी लंबे अरसे से इंतजार था कि इस तरह का कोई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट एक साइन हो, ठीक है, तो किस तारीख को हुआ है ये भी आपको जानना चाहिए।
तो India European free trade association यानी कि ई एफ टी ए, इन्होंने trade and economic partnership agreement T E P A को साइन किया है 10 मार्च 2024 को। भारत जो है काफ़ी टाइम से इस पर वर्क कर रहा था trade and economic partnership agreement पर E P T F, E F T A countries के साथ। ई एफ टी ए कंट्रीज़ का नाम याद रखिएगा, एक तो है स्विट्जरलैंड, एक है आइसलैंड, तीसरी है नॉर्वे और चौथी है लिस्टेंस्टीन, ठीक है। और इन E F T A countries में स्विट्जरलैंड जो है हमारा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, उसके बाद फिर नॉर्वे है। ई एफ टी ए ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 1960 में इसकी स्थापना की गई थी और जो मेंबर स्टेट्स हैं इसके चार मेंबर स्टेट्स, इनके बीच में free trade and economic integration के लिए इसकी स्थापना की गई थी। अब पहली बार है जब भारत इस तरह का एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट इन चार डेवलप्ड नेशंस के साथ साइन कर रहा है और ये इसमें ये एक बाइंडिंग कमिटमेंट है जिसके तहत 100 बिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट और 1 बिलियन डायरेक्ट जॉब्स अगले 15 सालों में दी जाएगी। ई पी टी एफ ए में जो ई पी टी ए है, ई जो ये माफ़ कीजिए जो ये ई एफ टी ए है यानी कि यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन, ये भारत को ऑफर कर रहा है कि 92.2% अपनी टैरिफ लाइन ऑफर कर रहा है। यानी कि अब आप टैरिफ लाइन को इस तरह समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए एक टी शर्ट है, ठीक है, एक पैंट है और एक अंडरवियर है, तो टी शर्ट पे लग रहा है 20% का टैक्स टैरिफ है ना, और शर्ट पर लग रहा है 10% का टैरिफ और अंडरवियर पर लग रहा है 5% टैरिफ। तो ये सब जो है अलग अलग टैरिफ लाइन्स हैं, है ना। शर्ट अलग टैरिफ है, टैरिफ लाइन है, और अंडरवियर अलग टैरिफ है और टैरिफ लाइन है, और शर्ट अलग टैरिफ लाइन है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ये 92.2% जो इसकी टैरिफ लाइन्स है, यानी कि जिन जिन प्रोडक्ट्स पर ये जो है टैरिफ लगाता है, ठीक है, तो उनमें से 92.2% प्रोडक्ट्स पर जो है ये अपना कंसेशन दे रहा है सामानों पर, और जो उसमें सामान आते हैं ना वो जो भारत एक्सपोर्ट कर रहा है 99.6% उसमें कवर हो जाते हैं, ये इसका मतलब है। सेम इस तरह से इंडिया 82.7% अपनी टैरिफ लाइन्स यहाँ पर ऑफर कर रहा है, जिसके तहत 95.3% ई एफ टी ए एक्सपोर्ट्स जो है इसमें शामिल हो जाते हैं। इस एग्रीमेंट में 14 चैप्टर्स हैं, जिसके तहत मेन फोकस रहेगा market access related to goods, rules of origin, trade facilitation, trade remedies, sanitary and phytosanitary और measures, technical barriers to trade, investment promotion, market access on services, intellectual property rights, trade and sustainable development and other legal and horizontal provisions. तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये आपके लिए क्वेश्चन है।
Who won 2024 Pritzker Architecture Prize? 2024 Pritzker वास्तुकला पुरस्कार किसने जीता? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है राइकेन यामामोटो।
आपको जानना चाहिए जापानीज आर्किटेक्ट रिकेन यामामोटो, इन्होंने 2024 का प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज जीता है। आर्किटेक्चर के क्षेत्र में ये एक हाईएस्ट ऑनर है जो दिया जाता है और आर्किटेक्चर का नोबेल प्राइज भी इसको कहा जाता है। 1979 में इसकी शुरुआत हुई थी अवार्ड की और तब से लेकर अब तक 9 पर्सन जापान से ही इस अवार्ड को जीत चुके हैं। इस अव-, इस अवार्ड में 1 लाख यूएस डॉलर की प्राइज मनी भी दी जाती है। आपको जानना चाहिए बालकृष्ण दोषी इकलौते ऐसे इंडियन हैं जिन्हें ये प्राइज प्राप्त हुआ है। 2018 में इन्हें, अ, ये प्राइज मिला था। Prime Minister Narendra Modi unveiled a 125 foot bronze statue of Ahom General Lachit Borphukan in which state? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में अहोम जनरल लाचित बोरफुकन की 125 फुट की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है आसाम। आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने 125 फुट ब्रॉन्ज स्टैचू का अनावरण किया है। अहोम जनरल लचित बोरफुकन का ये स्टैचू है और ये स्थित है आसाम के जोरहाट डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ पर कि इनकी बरियल साइट भी है। वेटरन स्कल्प्टर राम वांजी सुथर द्वारा ये स्टैचू बनाया गया है। थोड़ा सा अगर हम देखें, अ, लचित बोरफुकन के बारे में तो एक लेजेंडरी आर्मी कमांडर रहे हैं अहोम किंगडम के और न-, 1671 का जो बैटल ऑफ सराईघाट रहा, इसमें अपनी लीडरशिप के लिए, अ, जो है जाने जाते हैं। इन्होंने मुगल फोर्सेस जिनका नेतृत्व राजा राम सिंह फर्स्ट कर रहे थे, इन्हें हरा दिया था। ठीक है, और इनकी बरियल साइट है मैडम, अ, जो कि होलोंगापार में है आसाम में। 49 की एज में, अ, जो है इनका निधन हो गया था इलनेस के कारण। साथ ही आपको जानना चाहिए अगर हम और स्टेट्स की बात करें, महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने हाल ही में अपनी फोर्थ विमेन पॉलिसी को लॉन्च किया है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने हाल ही में निंगल नलमा यानी कि आर यू फाइन एक स्कीम लॉन्च की है, अ, जिसके तहत जो भी सरकार की फ्लैगशिप स्कीम्स हैं उनको लोगों तक पहुंचाया जा रहा है और जो भी उनकी ग्रीवेंसेज हैं उनके बारे में, अ, जो है, अ, मालूम किया जा रहा है। Where was the Kochrab Ashram inaugurated by Prime Minister Narendra Modi located? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कोचरब आश्रम का उद्घाटन कहाँ किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है साबरमती, गुजरात। देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कोचरब आश्रम को इनॉग्रेट किया है साबरमती, गुजरात में। ये फर्स्ट आश्रम है जिसे महात्मा गांधी द्वारा जब वो साउथ अफ्रीका से भारत आए थे 1915 में, तब इस्टेब्लिश उन्होंने किया था। साथ ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने, अ, गांधी आश्रम मेमोरियल के लिए जो मास्टर प्लान है उसको भी लॉन्च किया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने petrochemicals complex of Petronet LNG इसकी भी आधारशिला रखी है दहेज में, और 50 प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि केंद्र को भी राष्ट्र को समर्पित किया है अहमदाबाद, गुजरात से।
Who has been elected as the new chief minister of Haryana? Haryana के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है नायब सिंह सैनी। देखिए Haryana state BJP president and MP Nayab Singh Saini ये हरियाणा के नए चीफ मिनिस्टर बनाए गए हैं। इनसे पहले जो चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल, इन्होंने और इनकी कैबिनेट ने रिजाइन कर दिया है, ठीक है, क्योंकि बीजेपी और जो यहाँ का जननायक जनता पार्टी जेजेपी जो गठबंधन है वो टूट चुका है। आपको बता दें हरियाणा के गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय हैं। Bishom has become twenty seventh district of which state? Bishom किस राज्य का सत्ताईसवां जिला बन गया? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है अरुणाचल प्रदेश। आपको जाना चाहिए बिशोम जो कि west and east Kameng district से अलग होकर बनाया गया है, ये ट्वेंटी सेवन्थ डिस्ट्रिक्ट बना है आंध्र प्रदेश का। इससे पहले के ई पन्यूर आंध्र प्रदेश का, माफ़ कीजिएगा अरुणाचल प्रदेश का ट्वेंटी सिक्स डिस्ट्रिक्ट बना है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की अगर हम बात करें इसे लैंड ऑफ राइजिंग सन के नाम से जाना जाता है। कैपिटल ईटानगर है। चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू है, गवर्नर है Kaivalya Trivikram Parnaik. India's first AI generated school teacher robot Iris launched in which state? Bharat का पहला एआई जनित स्कूल शिक्षक रोबोट आयरिस किस राज्य में लॉन्च किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है केरल। आपको जाना चाहिए आयरिस जो कि इंडिया का first AI generated school teacher robot है, इसे हाल ही में KTCT higher secondary school Thiruvananthapuram Kerala में जो है लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? मेकर्स लैब एजुटेक के द्वारा। और ये इंटेल चिपसेट पर जो है चलता है। आप देख भी सकते हैं यहाँ पर साड़ी पहनी हुई है इस रोबोट ने। और इसको अटल टिंकरिंग लैब प्रोजेक्ट जो है नीति आयोग, उसके तहत इसको बनाया गया है। नर्सरी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक की जो भी क्वेरीज हैं उनको ये जो है सॉल्व कर सकता है Android App पर। Which company has IndusInd Bank collaborated with for Indus Paywear? IndusInd Bank ने इंडस पेवियर के लिए किस कंपनी के साथ सहयोग किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है मास्टर कार्ड। देखिए इंडसइंड बैंक ने इंडस पेवियर इंट्रोड्यूस किया है मास्टर कार्ड के साथ मिलकर, जो कि देश का first all in one tokenizable wearables है for both debit and credit card, मतलब पहन सकते हैं इसको, ठीक है। और जो भी आपको ट्रांजैक्शन वगैरह करनी है contactless transaction point of sale terminal पर, वो यहाँ से की जा सकती है। तो किसी भी तरह की फिजिकल कार्ड या पेमेंट ऐप की ज़रूरत नहीं रहेगी। इंडसइंड बैंक की अगर हम बात करते हैं, सीईओ सुमंत कठपालिया है और हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। टैगलाइन है we care दिल से, we make you feel richer.
Which organization signed a tripartite MOU with Prasar Bharati and Open Network for Digital Commerce to proliferate affordable and accessible digital services across the country? किस ऑर्गेनाइजेशन ने देश भर में सस्ती और सुलभ डिजिटल सेवाओं के प्रसार के लिए प्रसार भारती और open network for digital commerce के साथ त्रिपक्षीय समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन डी है यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड। देखिए यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड जो कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस के तहत आता है, इन्होंने एक ट्रिपार्टाइट एमओयू साइन किया है प्रसार भारती के साथ जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के तहत आती है, और open network for digital commerce के साथ जो कि एक डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर इनिशिएटिव है department for promotion of industry and internal trade ministry of commerce and industry का। ठीक है, तो इसका एमओयू का मकसद ये है कि जो डिजिटल सर्विसेज हैं वो अफोर्डेबल और एक्सेसिबल रहें लार्ज पार्ट में, और इसका मकसद ये है कि जो ओटीटी और ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, ठीक है, उनके साथ साथ ब्रॉडबैंड सर्विसेज भी यहाँ पर प्रोवाइड की जा सके आ, मतलब कम रेट्स पर। M D and C O N D C के टी कोसी हैं। बाकी आपको जानना चाहिए कि और एमओयू साइन किया गया है national institute of electronics and information technology N I E L I T, जो कि एक ऑटोनोमस साइंटिफिक सोसाइटी है ministry of electronics and information technology के तहत, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट इजिप्ट के बीच में। ठीक है, तो ये एमओयू साइन किया गया है वर्कफोर्स स्किल्स और promoting employment opportunities, addressing skills gaps and fostering international cooperation के लिए। Where has India's first future labs centre has been inaugurated? Bharat के पहले फ्यूचर लैब्स केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है तिरुवनंतपुरम, केरल। देखिए union minister of state for electronics and IT, इसके डेवलपमेंट, एंटरप्रेन्योरशिप एंड जल शक्ति राजीव चंद्रशेखर, इन्होंने इंडिया की फर्स्ट फ्यूचर लैब सेंटर को इनोग्रेट किया है सीडेक तिरुवनंतपुरम, केरल में, और इस सेंटर का नाम है centre for semiconductor chips and systems for strategic electronics. साथ ही आपको जानना चाहिए हाल ही में मिनिस्टर ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने एक एमओयू साइन किया है Indian institute of technology Delhi के साथ, ठीक है, geo spatial technology and artificial intelligence के क्षेत्र में सहयोग के लिए। Who launch the common fellowship portal? Common fellowship portal किसने लॉन्च किया है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा doctor Jitendra Singh. Union minister doctor Jitendra Singh ने कॉमन फेलोशिप पोर्टल लॉन्च किया है, जो कि एक जो भी डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के तहत जो फेलोशिप स्कीम्स चल रही हैं और जो एप्लीकेंट्स हैं, ठीक है, तो उनको एक दूसरे संपर्क के लिए ये पोर्टल लॉन्च किया गया है। तो इससे क्या होगा, किसी भी तरह की फेलोशिप या फिर आ, किसी तरह की स्कीम के लिए अप्लाई करना हो कैंडिडेट्स के द्वारा, एप्लीकेंट्स के द्वारा, तो इस पोर्टल से वो कर सकते हैं आसानी से, ठीक है, और काफ़ी इजी प्रोसेस बना दिया गया है।
In which country did C6 Energy open the world's first large scale mechanized tropical seaweed farm? C6 Energy ने किस क्षेत्र, किस देश में दुनिया का पहला बड़े पैमाने पर यंत्रीकृत उष्णकटिबंधीय समुद्री शैवाल फार्म खोला है? सही आंसर ऑप्शन सी है इंडोनेशिया। देखिए सी सिक्स एनर्जी ये एक ब्लू इकोनॉमी कंपनी है, इसने वर्ल्ड का first large scale mechanised tropical seaweed farm open किया है इंडोनेशिया का जो लोम्बोक आइलैंड है इस जगह पर। ठीक है, बाकी वही लिखा है कि यहाँ पे अब जब ये फार्म खुल गया है सीवीड का, तो सीवीड कल्टीवेशन की जाएगी ताकि जो इसकी एप्लीकेशंस हैं बायो फर्टिलाइजर में, बायोप्लास्टिक्स में, ठीक है, यहाँ पर अच्छे से इन्हें यूज़ किया जा सके। बाकी आपको जानना चाहिए हाल ही में वर्ल्ड का फर्स्ट जेट सूट रेस इसको होस्ट किया गया दुबई यूएई में। Where was the machine learning and artificial intelligence technology hub inaugurated? Machine learning और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी हब का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है हैदराबाद। देखिए तेलंगाना गवर्नमेंट का एक स्टार्टअप इंक्यूबेटर है, इसका नाम है टी हब। इसने department of science and technology, ministry of science and technology, government of India के साथ मिलकर हैदराबाद में machine learning and artificial intelligence technology hub को इनोग्रेट किया है। आपको जानना चाहिए जो इंडिया का जो एआई मार्केट है ये 2027 तक 17 बिलियन यूएस डॉलर तक पहुंच जाएगा। हाल ही में first Bharat steam boiler expo 2024 ये गुवाहाटी असम में जो है आयोजित की गई। Which agency launch the She Research Network in India? She R N I. किस एजेंसी ने भारत में शी रिसर्च नेटवर्क लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन बी है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन। देखिए यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन का जो information and library network centre है, ठीक है, ये इसका ये यूजीसी का ये सेंटर है, information and library network centre. इन्होंने हाल ही में she research network in India she R N I को लॉन्च किया है। तो महिला रिप्रेजेंटेशन से संबंधित है ये। यहाँ पर जो है इक्यासी हज़ार आठ सौ अट्ठारह प्रोफाइल्स देखने के लिए मिल सकती है इंडियन वुमेन की, जो कि साइंस एंड रिसर्च फील्ड से संबंधित है। Where was the national dairy Mela and agriculture exhibition inaugurated? राष्ट्रीय डेयरी मेला और कृषि प्रदर्शनी का उद्घाटन कहाँ किया गया? सही answer option C Jharkhand. Minister of tribal affairs, agriculture and farmers welfare Arjun Munda, इन्होंने तीन दिन की एक national dairy Mela and agriculture exhibition को इनोग्रेट किया है वेस्ट सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट झारखंड में। Minister of state for law and justice, independent chair parliamentary affairs and culture Ram Arjun Ram Meghwal, इन्होंने एक डिजिटल एग्जीबिशन लॉन्च किया है सुभाष अभिनंदन, ठीक है, जो कि सुभाष चंद्र बोस जी की लाइफ पर आधारित है। कहाँ पर लॉन्च किया गया? National archives of India New Delhi में। साहित्य एकेडमी, जिसे कि नेशनल एकेडमी ऑफ लेटर्स कहते हैं, ये अपने सत्तर साल पूरे कर रही है इस साल, और इसी मौके पर ये साहित्योत्सव का आयोजन कर रही है, जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट लिटरेरी फेस्टिवल होने वाला है नई दिल्ली में।
Which airport secured the best airport title in Asia Pacific for the sixth consecutive year? किस हवाई अड्डे ने लगातार छठे वर्ष एशिया प्रशांत में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब हासिल किया? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है दिल्ली एयरपोर्ट। देखिए इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली, इसे हाल ही में एशिया पैसिफिक रीजन में लगातार छठे साल बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड दिया गया है अपनी एक्सीलेंस के लिए। तो ये जो अवार्ड है airport service quality best airport award 2023, ये इसे मिला है ओवर 40 मिलियन पैसेंजर्स पर एनम की कैटेगरी में, और किसके द्वारा दिया गया है? एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा। Which religious groups are eligible for fast track Indian citizenship under the Citizenship Amendment Act 2019? नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के तहत कौन से धार्मिक समूह फास्ट ट्रैक भारतीय नागरिकता के लिए पात्र हैं? तो ऑप्शन में जहां भी मुस्लिम होगा वो तो कैंसिल हो जाएगा क्योंकि मुस्लिम के लिए नहीं है, ठीक है। तो सही आंसर क्या है? Option C, Hindus, Sikhs, Buddhist, Jains, Parsis and Christians. देखिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने 11 मार्च 2024, ये डेट भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, इस दिन 11 मार्च 2024 को जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 है इसकी इंप्लीमेंटेशन के लिए जो रूल्स हैं उनको नोटिफाई कर दिया गया है, ठीक है। और ये जो अमेंडमेंट किया गया था इसको पार्लियामेंट द्वारा दिसंबर 2019 में इनेक्ट किया गया था। इससे पहले मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने नोटिफाई किया था कि ये एक्ट जो है 10 जनवरी 2020 से लागू होगा। अच्छा, 4 साल हो गए हैं इसे इनेक्ट हुए हुए, लेकिन अब तक ये इम्प्लीमेंट नहीं हुआ क्योंकि इसके रूल्स नोटिफाई नहीं हुए थे, क्या क्या रूल्स रहने वाले हैं। आपको बता दें जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल 2019 है इसमें जो भी हिंदूज हैं, सिख्स हैं, बुद्धिस्ट हैं, जैन्स हैं, पारसीज हैं, क्रिश्चियंस हैं, ठीक है, लेकिन मुस्लिम नहीं, ठीक है, मुस्लिम को छोड़कर जो ये कम्युनिटीज़ हैं सिख्स, ठीक है, इनको भारत की नागरिकता दी जाएगी काफ़ी फास्ट ट्रैक प्रोसेस से, ठीक है। कहाँ से आए हुए हैं अगर? पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से या फिर बांग्लादेश से, ठीक है। अगर इनको वहाँ पर रिलीजियस प्रोसिक्यूशन का किया जा रहा है, धर्म के आधार पर इनके साथ जाती हुई हो, ठीक है, इस बेसिस पर। और आपको बता दें जो अमेंडमेंट बिल है ये लोकसभा में पास हुआ था 9 दिसंबर 2019 को, फिर 2 दिन बाद राज्यसभा में पास हुआ 11 दिसंबर 2019 को। तो अगर आपसे पूछा जाए कि पार्लियामेंट में कब पास हुआ तो पार्लियामेंट में हुआ है 11 दिसंबर 2019 को, ठीक है, क्योंकि बाद में कब हुआ राज्यसभा में, तो वही माना जाता है कि पार्लियामेंट में पास हो जो है। अगर मान लो कि राज्यसभा में पहला हुआ था, पहला हुआ होता और लोक लोकसभा में बाद में हुआ होता, तो वो जो लोकसभा में पास हुआ ना वो वाली डेट मानी जाती है कि पार्लियामेंट में पास इस दिन हुआ है। और प्रेसिडेंट उस टाइम थे रामनाथ कोविंद, उन्होंने इसे अपना एसेंट दिया था 12 दिसंबर 2019 को। अच्छा, कई तरह के डॉक्यूमेंट्स भी इसमें चाहिए होते हैं, ठीक है। अच्छा, जैसे birth certificate, tenancy records, identity papers, any licence, school और education certificate issued by a government authority in Pakistan, Afghanistan and Bangladesh.
अच्छा, अब जो इसमें सिटीजनशिप के लिए आप प्ली कर रहे हैं, जो भी व्यक्ति एप्लीकेशन डाल रहा है, तो एक एम्पावर्ड कमेटी बनाई जाएगी through a district level committee, मतलब डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी बनाई जाएगी, एम्पावर कमेटी उसको बोल रहे हैं, जो इन एप्लीकेशंस को स्क्रूटनाइज करेगा। तो एम्पावर कमेटी जो है इसको हेड करेंगे डायरेक्टर सेंसस ऑपरेशन हर एक राज्य में, और इसमें ऑफिसर्स होंगे इंटेलिजेंस ब्यूरो से, पोस्ट मास्टर जनरल, स्टेट और नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स, और रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे department of home and divisional railway manager, ठीक है, इसमें इन्वाइटीज होंगे। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो एक कमेटी होगी इसको हेड करेंगे सीनियर सुपरिटेंडेंट और सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट। अच्छा, इसके लिए जो कट ऑफ डेट है, मतलब इकतीस दिसंबर 2014 से पहले के लोग इसमें जो है एलिजिबल रहेंगे भारत की नागरिकता पाने के लिए, ठीक है। और भी कई तरह के डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर इन्हें दिखाने होंगे, जैसे copy of passport, visa slip issued by census enumerator, PAN card, electricity bill, insurance policy, ये सब। अच्छा, अब ये जो सीए है, ये जो ये सिक्स कम्युनिटीज हम जिनके बारे में बात कर रहे हैं, तो इनको जो है क्रिमिनल केसेस से भी एग्जेम्प्ट करता है foreign foreigners act 1946 and passport act 1920 के तहत। साथ ही आपको जैसे मैंने कहा कि इनकी जो सिटीजनशिप है, भारत, भारत की जो सिटीजनशिप है उसको थोड़ा फास्ट ट्रैक किया जाएगा सिक्स ईयर्स में। और 2019 सी ए अमेंडमेंट ने जो है जो नेचुरलाइजेशन के तहत जो हम सिटीजनशिप देते हैं, ठीक है, पहले 11 साल था, अब इसके लिए 5 साल का प्रोविज़न कर दिया है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि जो ज़्यादातर नॉर्थ ईस्ट का हिस्सा है उसको सी ए से एग्जेम्प्ट रखा गया है, जैसे आसाम का जो ट्राइबल एरियाज हो गया, मेघालय, मिजोरम या त्रिपुरा जो कि सिक्स शेड्यूल में आते हैं, ठीक है, और अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, ये सभी सीए के प्रोविजन से एग्जेम्प्ट हैं। भारत में आपको बता दें थोड़ा सा बैकग्राउंड अगर हम देखें, जो सिटीजनशिप है इसको रेगुलेट किया जाता है सिटीजनशिप एक्ट 1955 के तहत, ठीक है। इस एक्ट के तहत पांच तरह से भारत की नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, by birth in India, by descent, through registration, by naturalisation and by incorporation of territory into India. अब 2019 में जो ये सीए आया, इसने सिटीजनशिप एक्ट 1955 को अमेंड किया। ये जो एक्ट है ना 1955 का, ये पहले अमेंड किया गया था 1985 में, जब असम एकॉर्ड साइन किया गया राजीव गांधी गवर्नमेंट द्वारा, जिसके तहत बांग्लादेशी माइग्रेंट्स को जो 1971 से पहले भारत में आए थे, ठीक है, उनको भारत की नागरिकता दी गई। उसके बाद फिर ये जो सिटीजनशिप एक्ट है इसको उन्नीस सौ बयानवे में, 2003 में, 2005 में, 2015 में भी जो है अमेंड किया गया है। तो ऐसा पहली बार नहीं है कि इस एक्ट को अमेंड किया गया है। साथ ही आप Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो स्टूडेंट के साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.